Good evening everyone, welcome to Testbook super coaching. आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आज मैं आप लोगों के लिए शुरू कर रहा हूं क्वेश्चंस का महाकुंभ। आप सभी लोगों को मैं बताना चाहता हूं कि देखिए, आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपनी तैयारी को बहुत बखूबी तरीके से करें और इसके लिए मैंने कोशिश की है आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस बनाने की। आज के क्वेश्चन को मैंने महाकुंभ इसलिए कहा है क्योंकि जनरली हम क्या करते हैं, किसी भी सेशन के अंदर या तो जेई से क्वेश्चन, SSC JE के क्वेश्चन करते हैं, या किसी जेई का एक पेपर सॉल्व कर रहे होते हैं, या किसी एक एई का पेपर सॉल्व कर रहे होते हैं, या इंजीनियरिंग सर्विसेज के पर्टिकुलरली क्वेश्चन कर रहे होते हैं। और हमें एग्जाम के अंदर पता है कि जब हम एग्जाम देने जाते हैं तो उसमें किसी भी तरह का क्वेश्चन जो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है वो आ सकता है। यस और नो? सो इसीलिए आज के सेशन का जो सेशन है, मतलब बेसिकली ये बहुत स्पेशल सेशन है क्योंकि इसके अंदर हम जेई के क्वेश्चन भी करने वाले हैं, एई के क्वेश्चंस भी करने वाले हैं, ईएससी के क्वेश्चंस भी करने वाले हैं और इसमें खास बात यह है कि हम इसमें कुछ नए डिजाइंड क्वेश्चंस भी करने वाले हैं। So I think you all are ready to do all these questions और आज के सेशन में हम lot many number of questions करने वाले हैं। तो डेली के बेसिस पे हमारी क्लास जो है वो चलती है रात को 9 बजे और ये क्वेश्चंस का महाकुंभ 2 दिन चलने वाला है, एक आज और एक कल। तो 2 दिन ये सेशन चलेगा और इसके अंदर हम लॉट नंबर ऑफ क्वेश्चंस, जो भी बिल्डिंग मटेरियल्स के जो जो टॉपिक हैं उससे जिस जिस तरीके के क्वेश्चंस जेई से, एई से, ईएसई से और हमारे द्वारा बनाए जा सकते हैं, हर तरीके के क्वेश्चन को हम करने की कोशिश करेंगे। यस और नो? So let's start. और उसके बावजूद भी अगर आप लोगों को कोई दिक्कत लगे, कोई बात हो जो आप मुझे शेयर करना चाहते हो, तो आप मुझे ईमेल कर सकते हैं। किसके ऊपर? मेरी ईमेल आईडी पर shubham dot agarwal dot faculty at the rate testbook dot com. ये मेरी ईमेल आईडी नोट कर लेंगे और मेरी क्लास का जो पीडीएफ है आप लोगों को सेशन के बाद मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा, जिसका नाम है shubham agarwal sir testbook, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो जो भी नए बच्चे हैं वो सेशन को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ के साथ टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, ताकि यहां पर जो भी क्लास में पढ़ाया जाए, सिखाया जाए, इसका जो पीडीएफ है वो आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप द्वारा मिल सके। मैंने बिल्डिंग मटेरियल्स के पूरे नोट्स लगभग इसके अंदर अपने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिए हैं। एक दो छोटे छोटे टॉपिक्स हैं जैसे कि एस्बेस्टॉस, ठीक है ना, जैसे कि पेंट, ठीक है ना, ये टॉपिक्स को मुझे लगता है कि अलग से कवर करने की जरूरत नहीं थी और इन्हीं महाकुंभ के सेशंस के अंदर मैं क्वेश्चंस के द्वारा आपको ये टॉपिक भी कवर करवाने वाला हूं। सो I think ये कंप्लीट एक पैकेज होने वाला है और हमने बिल्डिंग मटेरियल्स को कंप्लीट किया है, उसके नोट्स टेलीग्राम ग्रुप से आपको ऑलरेडी मिल गए होंगे। Now let's start the session, ठीक है। तो टेलीग्राम ग्रुप का नाम shubham agarwal sir testbook. अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि क्वेश्चंस के महाकुंभ आज सैटरडे को चलेगा, कल रात को संडे को चलेगा और उसके बाद हम डेली बेसिस पे अपनी क्लासेस को कंटिन्यू करेंगे क्योंकि हमें अभी कॉन्क्रीट और मल्टीपल सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं तो वो भी हम कंटिन्यू करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ मैं आप लोगों के लिए टेस्टबुक के एप्लीकेशन के ऊपर शाम 4 बजे एक फ्री मास्टर क्लास शुरू कर रहा हूं, जो कि एक रैंक इंप्रूवमेंट क्लास है, क्योंकि पढ़ना और उसके ऊपर क्वेश्चंस लगाना तो इंपॉर्टेंट है, लेकिन उसके साथ साथ इंपॉर्टेंट यह भी है कि आप अपनी रैंक को भी सभी बच्चों के कंपैरिजन में इंप्रूव करें। और ये शाम की चार बजे की क्लास टेस्टबुक के एप्लीकेशन में आपको रैंक इंप्रूव करने में उतनी ही मदद करने वाली है जितनी आप रैंक पे देखिए पेपर फोड़ना है तो लाखों बच्चों में चुनिंदा कितनी वैकेंसी आपकी सिविल की भाई एक हजार पचानवे के लगभग, मैं कह रहा हूं ग्यारह सौ, तो भाई लाखों बच्चों में से सिर्फ उन ग्यारह सौ बच्चों में से आना है तो अपनी रैंक पर भी काम करना होगा। और इसीलिए मैं ये फ्री क्लास आप लोगों के लिए टेस्टबुक के एप्लीकेशन पे शुरू कर रहा हूं शाम चार बजे। चलिए कोशिश करते हैं। अब देखिए यहां पर ध्यान देने की बात यह है कि आज के सेशन के अंदर क्वेश्चन कहां कहां से होने वाले हैं, एक ईएसई से, एक एई से, एक जेई से, और कुछ क्वेश्चंस हमने खुद डिजाइन किए हैं आपके लिए। तो सारा मिक्सचर है मल्टीपल एग्जाम्स का जो कि पूरी बिल्डिंग मटेरियल्स को कवर करता है। लेकिन इसके अंदर एक चीज जो आप लोगों को करनी है, ठीक है ना, एकमात्र चीज आपको जो करनी है वो आप जितने भी क्वेश्चन आज की क्लास में अटेम्प्ट करेंगे वो काउंट करेंगे। एक पेपर और पेन अपने पास रख लें, ठीक है ना, वरना लैपटॉप हो, मोबाइल हो, उसमें कोई स्क्रीन खोल लें, वहां पे आप ये मार्क कर लेंगे कि सेशन के आखिरी में मैंने इतने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, उसमें से इतने आंसर्स मैंने सही किए हैं और इतने गलत किए हैं। आपका ऑर्डर ये होगा लास्ट में जब मैं पूछूंगा कि आपका क्या रहा आज का सेशन, तो लास्ट में या फिर जो बच्चे बाद में भी देखेंगे इस वीडियो को ये बताएंगे कि इतने क्वेश्चन मैंने राइट किए, इतने मैंने रॉन्ग किए और इतने टोटल अटेम्प्ट किए। राइट है, सबको क्लियर है तो क्लियर लिखकर बता दें। Now let's start the session. सभी लोग कमेंट करके बता दें भाई कि सबको क्लियर है कि लास्ट में आपको कैसे बताना है कि मैंने टोटल क्वेश्चन ये लगाए हैं, इसमें से इतने गलत हो गए और इतने सही हो, इसी ऑर्डर में आपको बताना होगा। Yes everyone please comment in the comment section. ठीक है भाई, चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे जय साहब। Let's start the session now. ठीक है ना, सबसे पहला क्वेश्चन है, मैं बहुत बेसिक से क्वेश्चन के साथ शुरुआत कर रहा हूं। What is the name given by the Le Chatelier's to one of the Bogues compound tricalcium silicate which is formed during the clinkering process? तो मैं जानता हूं कि ट्राइकैल्शियम सिलिकेट को हम C3S लिखते हैं और C3S को हम क्या बुलाते हैं, एलाइट बुलाते हैं। उसके साथ साथ C2S को हम क्या बुलाते हैं, बेलाइट बुलाते हैं। इसके साथ साथ C4F को हम क्या बुलाते हैं, फिलाइट बुलाते हैं। और इसके साथ साथ C3A को जो हम बुलाते हैं वो सिलाइट बुलाते हैं। यानी कि यहां पर हमारा जो बेस्ट सूटेबल आंसर होना चाहिए that is alite. सो यहां पर आपका आंसर बन जाता है एलाइट। इसके साथ साथ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि सवाल कुछ भी बन सकता है, एंड that is कि भाई यहां पे ध्यान देने की बात यह है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में अगर मैं लगाता हूं सीमेंटिंग प्रॉपर्टी के हिसाब से, तो भाई सबसे ज्यादा सीमेंटिंग प्रॉपर्टी आपको कौन देता है, C3S। Maximum heat आपके लिए कौन प्रोड्यूस करता है, C3A। जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको आती है कमेंट सेक्शन में लिखते चलेंगे, जितना लिखते लिख लिख कर याद करेंगे उतना याद हो जाएगा। ठीक है ना। मैक्सिमम रेट ऑफ हाइड्रेशन किसका होता है, C4F का। ठीक है ना। Max least heat of hydration और लीस्ट रेट ऑफ हाइड्रेशन किसका होता है, C2S का। ठीक है ना। तो यहां पर बन जाती है C2S।
S और C2S, least rate of hydration and least heat of hydration. ठीक है, तो आंसर क्या बन जाएगा, बी बन जाएगा। नेक्स्ट, इसके साथ साथ मैंने इसकी एक टेबल भी बना दी है ताकि आप लोगों को याद रखने में आसानी मिले कि भाई एलाइट जो है वो बेस्ट सीमेंटिंग प्रॉपर्टी देता है, बेलाइट जो है अल्टीमेट स्ट्रेंथ यानी कि छोटू भाई जो हैं वो अल्टीमेट स्ट्रेंथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, silite maximum heat of hydration produce करता है और फिलाइट जो है उसकी पुअरेस्ट सीमेंटिंग प्रॉपर्टी होती है। यस और नो एवरीवन? चलिए बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Select the correct statement from the following. आपको इसमें से सही स्टेटमेंट, करेक्ट स्टेटमेंट चुनकर बताना है। Mineral tar is obtained by the distillation of bituminous shales. ठीक है ना, मिनरल तार क्या बिटुमिनस शेल के डिस्टिलेशन से मिलता है? दूसरा स्टेटमेंट है wood tar is obtained by the destructive distillation of resinous wood. तो देखिए ध्यान देने की बात यह कि मिनरल तार, मिनरल तार जो होता है बेसिकली किससे मिलता है, या तो वुड से मिलता है या फिर आपको किससे मिलता है, कोल से मिलता है। लेकिन यहां पे जो मिनरल तार है वो बिटुमिनस शेल्स की डिस्टिलेशन से मिलता है, ठीक है ना। और क्या, कौन से डिस्टिलेशन से मिलता है, बेसिकली डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से मिलता है। और जो वुड तार होता है वो आपको रेजिनियस वुड से मिलता है, और कैसे, ये देखिए डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से, यानी कि ये भी एक ट्रू स्टेटमेंट है, ये भी एक ट्रू स्टेटमेंट है। बेस्ट सूटेबल आंसर क्या होगा, both of the statements are true. So यहां पे डी परफेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत अच्छे, इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, पीडीएफ में लगी। इस, इस इंपॉर्टेंट पॉइंट भी और बता देता हूं, जैसे कि अगर आपसे पूछा जाता है कि जो बिटुमिन होता है वो किसमें सॉल्युबल होता है, तो कैल्शियम सॉरी कार्बन टेट्राक्लोराइड में होता है और कार्बन डाइसल्फाइड में होता है। लेकिन जो तार है वो सॉल्युबल होता है किसमें, टाउलिन में, ठीक है ना। इसके साथ साथ बिटुमिन जो है पानी से लेस मोर रेजिस्टेंट होता है इन कंपैरिजन टू तार, ठीक है ना। अगर मैं बात करता हूं टेम्परेचर से ज्यादा इफेक्ट कौन होता है, तो टेम्परेचर से ज्यादा इफेक्ट होने की जो टेंडेंसी है वो तार की है, और टेम्परेचर चेंज होने पर बिटुमिन कम इफेक्ट होता है। तो ये कई सारे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक। उसके बाद अगला क्वेश्चन है सेलेक्ट the incorrect objective, ठीक है ना, incorrect objective of seasoning of timber. देखिए आप टिम्बर की सीजनिंग कर रहे थे, सीजनिंग कर कर बेसिकली क्या कर रहे थे, एक तो उसमें से सैप वुड रिमूव कर रहे थे, ठीक है ना, सैप वुड रिमूवल कर रहे थे, और इसके अलावा क्या कर रहे थे जय साहब, इसके अलावा वाटर कंटेंट उसका रिड्यूस कर रहे थे, ठीक है ना। अब वाटर कंटेंट रिड्यूस कर रहे थे तो उसकी वजह से क्या क्या हो रहा था, उसकी वजह से हमें कुछ चेंजेस देखने को मिल रहे थे। किसमें देखने को मिल रहे थे, ठीक है ना, वुड के अंदर। वो चेंजेस क्या थे, एक तो उसके अंदर श्रिंकेज होने के और वर्पिंग होने के चांसेस रिड्यूस हो जाते हैं, इसके साथ साथ उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, उसको जो भी शेप एंड साइज आप देना चाहते हैं उसको इजीली दे पाते हैं, यानी कि उसकी वर्केबिलिटी बढ़ जाती है। उसके साथ साथ उसमें इंसेक्ट्स और फंगी का जो इफेक्ट है वो भी कंपैरेटिवली रिड्यूस हो जाता है, मतलब उससे रेजिस्टेंस बढ़ जाती है। उसके ऊपर कोई प्रिजर्वेटिव आप आसानी से लगा सकते हैं, उसकी स्ट्रेंथ, हार्डनेस, टफनेस तीनों बढ़ जाती हैं और उसकी ड्यूरेबिलिटी भी बढ़ जाती है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट क्या कहता है, reduce the shrinkage and warping after placement of structure, true है जी। Increases the strength, durability and workability, ये ट्रू है जी। Reduces its tendency to split and decay, true है जी। इंक्रीजेस इट्स वेट्स, नहीं भैया, वेट तो डिक्रीज करता है, तो वेट डिक्रीज करने की वजह से हम ये कह सकते हैं कि यहां पर ये एक गलत स्टेटमेंट है और यहां पर आंसर क्या बन जाएगा, फोर्थ बन जाएगा। बहुत अच्छे गाइस, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। In order to classify the timber based on durability, आप ड्यूरेबिलिटी के बेसिस पर टिम्बर को क्लासिफाई करना चाहते हैं, ठीक है ना। The test specimen of size, कितने साइज का, ये एग्जाम में पूछा जाता है, एक बार SSC JE में भी पूछा जा चुका है। 600 into 50 into 50 mm are buried under the ground to half their length. तो हम क्या करते हैं, आधा उसको ग्राउंड के अंदर लगा देते हैं और आधा ग्राउंड के बाहर खुला छोड़ देते हैं। इस टेस्ट का क्या नाम होता है ये कमेंट करके आप मुझे बताएंगे, ठीक है ना। अब यहां पर and the condition of the specimen at various intervals of time are noted, और ये नोट किया जाता है समय समय पर कि इसकी क्या कंडीशन है। And their average life is computed, और उसके बेसिस पे हम उसकी क्या लाइफ होगी, कितने समय तक वो लकड़ी चल पाएगी, ये निकालते हैं। In order to classify the timber as highly durable, अगर आपको ये बताना है कि वो एक हाईली ड्यूरेबल टिम्बर है तो उसकी एवरेज लाइफ एटलीस्ट कितनी होनी चाहिए, ठीक है ना, 120 मंथ्स एंड अबव, या फिर greater than 30 months and less than 60 month, less than 30 months, या less than 120 months but more than 60 months और मोर। तो देखिए ध्यान देने की बात यह है, हाईली ड्यूरेबल टिम्बर जो है वो एक ऐसा टिम्बर होता है जिसकी लाइफ 120 महीने यानी कि 10 साल से ज्यादा होती है। मीडियम ड्यूरेबल टिम्बर की लाइफ 60 से 120 के बीच में और लो ड्यूरेबल टिम्बर की आपकी 60 महीने यानी कि 5 साल से कम। अब इस टेस्ट को जो परफॉर्म किया जाता है, इस टेस्ट का नाम आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको हम कहते हैं ग्रेवयार्ड टेस्ट। क्या बोलते हैं? ग्रेवयार्ड टेस्ट बोलते हैं। सभी लोग लिखकर बताएंगे क्या बोलते हैं, ग्रेवयार्ड टेस्ट बोलते हैं, ठीक है ना। इस टेस्ट का नाम क्या होता है? Graveyard test. तो कौन सा test durability of the timber निकालने के काम आता है? ग्रेवयार्ड टेस्ट निकालने के काम आता है। जनरली ये पढ़ाया नहीं जाता, लेकिन मेरे को एक्सपेक्टेड है कि किसी ना किसी एग्जाम में आएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following types of rock exhibit greatest compressive strength या फिर क्रशिंग स्ट्रेंथ, क्योंकि क्रशिंग स्ट्रेंथ मतलब कंप्रेसिव स्ट्रेंथ, ठीक है ना। When compare to other mention types of rock, इनमें इन चारों में से कौन सा ऐसा पत्थर है जो सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ आपको देगा? सैंडस्टोन, लेटराइट, शेल या फिर ट्रैप। देखिए सैंडस्टोन एक सॉफ्ट रॉक होता है, सेडिमेंट्री रॉक है। शेल एक सॉफ्ट रॉक होता है, सेडिमेंट्री रॉक है, ठीक है ना। लेटराइट भी आपका जो है वो बहुत ज्यादा स्ट्रेंथ शो नहीं करता, लेकिन इसमें जो सबसे देखिए अगर वैल्यू नहीं भी पता है तो आप ध्यान दे सकते हैं ट्रैप क्या एक इग्नियस रॉक है और इग्नियस रॉक अच्छी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करते हैं। हालांकि मैं आज आपको इसकी एक टेबल भी दे देता हूं जिससे कि आप वैल्यूज को याद रख पाएंगे। बसाल्ट आपको इग्नियस रॉक है, 150 से 200 की स्ट्रेंथ देता है। ग्रेनाइट इग्नियस रॉक है, 90 से 210 देता है। ट्रैप इग्नियस रॉक है, 300 से 380 की स्ट्रेंथ देता है। लाइमस्टोन सेडिमेंट्री रॉक है, 40 से 90। मार्बल मेटामॉर्फिक रॉक है, 80 से 140। शेल 0.3 से 0.4, लेटराइट 2 से 4। तो देखिए हम बेसिकली यहां पे देख पा रहे हैं कि इग्नियस रॉक ऐसे रॉक्स हैं जो कि अच्छी स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने का काम करते हैं, यानी कि यहां पर बेस्ट सूटेबल आंसर क्या होना चाहिए, ट्रैप होना चाहिए, क्योंकि मैक्सिमम स्ट्रेंथ इन सभी स्टोन्स में से कौन दे रहा है, ट्रैप प्रोवाइड कर रहा है गाइस। ठीक है, चलिए बहुत अच्छे गाइस, ठीक है, मेहनत करनी है। देखो हो सकता है बहुत सारे आंसर आपसे गलत हो जाएं, बहुत बार आपको डिमोटिवेशन आएगा, बहुत बार आप डिस्करेज होंगे, लेकिन आखिरी में सेलेक्ट वही होगा जो आखिरी तक बैठेगा भी, पढ़ेगा भी और सवाल का जवाब भी देगा। गलती जो होगी वह यहीं कर जाएगा, एग्जाम में सवाल का जवाब मुझे सही करना है। ठीक है भाई, Which one of the following is not a grade of cement as per Indian standard classification? ठीक है, ordinary Portland cement 23, OPC 53, 33, 43। तो भाई यहां से कई सारे सवाल आप लोगों से बन सकते हैं। हालांकि अगर मैं देखता हूं तो हमने तीन ही ग्रेड की बात करी, एक 33, एक 43 और एक 53। 23 जैसा कोई ग्रेड नहीं था। अब आपसे एक सवाल जो एग्जाम में कई बार पूछा गया है वो ये है कि मुझे बता दीजिए कि किस ग्रेड ऑफ the cement के लिए आप कौन सा इंडियन स्टैंडर्ड कोड फॉलो करते हैं। तो जितने कोड आपको याद है आप लिखकर बता दें, क्योंकि तीनों के मैंने खास आपको याद रखने के लिए बोला था। और IS OPC जो 33 के लिए ग्रेड फॉलो किया जाता है that is IS 269, और इसको खास याद रखना है, ठीक है ना। ओपीसी 43 के लिए जो कोड फॉलो किया जाता है that is 8112, और 53 के लिए जो फॉलो किया जाता है that is IS 2269, ठीक है। तो ये तीन इंडियन स्टैंडर्ड कोड हैं जिनको आपको याद रखना है। अब इनसे कुछ वैल्यूज भी पूछी जा सकती हैं, जैसे कि अगर मैं आपसे OPC 43 grade of the cement के लिए कहता हूं कि 28 दिन में मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी मिलेगी, तो 28 दिन में आपको उसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ बतानी है कि OPC 43 grade of the cement के लिए कितनी स्ट्रेंथ मिल सकती है, ठीक है ना। तो देखिए अगर मैं ओपीसी के लिए 43 ग्रेड का है तो मैं बता सकता हूं कि उसकी जो मिनिमम स्ट्रेंथ है 28 दिन में वो आपको मिलेगी 43 मेगापास्कल। लेकिन यहां पे कई सारे बच्चे 43 आंसर कर रहे होंगे जो कि एक गलत आंसर है, क्योंकि मैक्सिमम स्ट्रेंथ वो कितनी प्रोवाइड करता है, ठीक है ना, मैक्सिमम स्ट्रेंथ वो 58 मेगापास्कल प्रोवाइड करता है, ठीक है ना। तो इसकी पूरी टेबल भी आपको दे देता हूं कि भाई 43 ग्रेड जो है तीन दिन में आपको कितनी स्ट्रेंथ देता है? 23 मेगापास्कल, ठीक है ना। सात दिन में कितनी स्ट्रेंथ देता है? 33 मेगापास्कल। 28 दिन में कितनी स्ट्रेंथ देता है? 43 मेगापास्कल। लेकिन 28 दिन में ये मिनिमम स्ट्रेंथ दे रहा है, मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी देता है? 58 मेगापास्कल। अब अगर मैं आपसे सवाल पूछता हूं कि 53 ग्रेड ऑफ द सीमेंट जो है वो 28 दिन में मिनिमम स्ट्रेंथ कितनी देता है, तो सभी लोग कमेंट करके बताएंगे कि भाई 53 ग्रेड का अगर सीमेंट है, ठीक है ना, इसके लिए हम इंडियन स्टैंडर्ड कोड फॉलो करते हैं IS 2269, ये 28 दिन में मिनिमम स्ट्रेंथ आपको देता है 53 मेगापास्कल, लेकिन इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो है वो स्पेसिफाई नहीं की गई है इंडियन स्टैंडर्ड कोड द्वारा। तो यानी कि अगर कोई भी option none of the above का दिया जाता है तो फट से उसी को चूज करना है, क्योंकि 53 ग्रेड के केस में मैक्सिमम स्ट्रेंथ स्पेसिफाई नहीं की गई है जेई साहब, ठीक है ना। बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा जा सकता है कि अगर मैं आपसे कहता हूं कि मुझे ये बताइए कि एक ओपीसी 43 ग्रेड के सीमेंट के अंदर maximum percentage, maximum percentage of magnesia कितना हो सकता है, ये पीपीएससी जेई में पूछा जा चुका है, ये एचपी जेई में पूछा जा चुका है और एक और एई के पेपर में आ चुका है। मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ मैग्नीशिया बता दीजिए एक ओपीसी 43 ग्रेड सीमेंट में कितना हो सकता है, ठीक है ना। तो आपको बताना है, और the maximum percentage of magnesia can be 5%, ठीक है ना। 43 ग्रेड के केस में मैक्सिमम परसेंटेज 5% हो सकता है, लेकिन अब 2000 बाद 2015 के बाद से ये 33, 43, 53 के लिए सेम वैल्यू हो चुकी है, ठीक है ना। लेकिन अभी भी आपको मैंने बताया है कि जो भी वैल्यूज एग्जाम में पूछी जाती हैं वो 2015 से पहले की पूछी जाती हैं, क्योंकि सन 2015 के बाद से जो तीनों इंडियन स्टैंडर्ड कोड हैं, मतलब वो ग्रेड ऑफ सीमेंट है, उसके लिए सिर्फ एक इंडियन स्टैंडर्ड कोड फॉलो होता है, दैट इज IS 269, ठीक है ना, 2015। लेकिन 2015 से पहले तक इन तीनों ही ग्रेड के सीमेंट के लिए अलग-अलग कोड फॉलो होते थे, और अभी-अभी मैंने वो तीनों स्टैंडर्ड कोड आपको बताए हैं, राइट है। चलिए बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं गाइस, ठीक है। एक बहुत बढ़िया सवाल जो कि हो सकता है कि आप पहली बार देखें, which of the following is true, इनमें से बताना है कौन सा सही स्टेटमेंट है। The percentage of carbon content in high carbon steel is always greater than 5। एक हाई कार्बन स्टील के अंदर, हाई कार्बन स्टील के अंदर अगर मैं परसेंटेज ऑफ कार्बन की बात करता हूं तो वो 0.8% से 1.5% के बीच में होता है, जिसकी वजह से यह स्टेटमेंट गलत हो जाता है, क्योंकि यह कहता है कि एक हाई कार्बन स्टील के अंदर हमेशा जो कार्बन परसेंटेज है वो 5% से ज्यादा होता है, जो कि बिल्कुल गलत है। द सिंबल और use for killed steel is K, तो क्या किल्ड स्टील के लिए जो सिंबल इस्तेमाल किया जाता है वो के है। देखिए ध्यान देने की बात यह है कि सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए क्या किल्ड स्टील जैसा कुछ होता है? बिल्कुल होता है, ठीक है ना। और उसके लिए जो सिंबल इस्तेमाल किया जाता है वो के ही इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि ये ट्रू स्टेटमेंट है। अब मन के अंदर ये सवाल बनता होगा कि किल्ड स्टील कहते किसको हैं। देखिए किल्ड स्टील एक ऐसा टाइप का स्टील है जिसके अंदर से, ठीक है ना, डीऑक्सीडाइजेशन कर दिया जाता है, डीऑक्सीडाइजेशन कर दिया जाता है। मतलब क्या है कि उसमें से ऑक्सीजन का रिमूवल कर दिया जाता है। अब ऑक्सीजन का रिमूवल क्यों करते हैं? क्योंकि जब भी, भी हम क्या करते हैं, आयरन को या स्टील को मैन्युफैक्चर करते हैं, उसका सॉलिडिफिकेशन करते हैं, ठीक है, तो उसके सॉलिडिफिकेशन के समय कुछ गैस रिलीज होती हैं। और क्या आप मुझे बता सकते हैं कि कौन सी गैस रिलीज होती है गाइस? ठीक है, तो उसमें से जो गैस रिलीज होती है that is carbon, कौन सी? कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है ना। तो ये एक डीऑक्सीजनाइज्ड स्टील होता है जिसमें से पूरी तरह से ऑक्सीजन को रिमूव कर दिया जाता है, इसीलिए इसको किल्ड स्टील कहा जाता है। अब आपके मन में एक सवाल यह भी हो सकता है कि हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, ऑक्सीजन को पूरी तरह से क्यों रिमूव कर रहे हैं? इसको इसलिए रिमूव कर रहे हैं ताकि इसके अंदर किसी भी तरह का हम कोई एक एलॉय ऐड करके, मेटल ऐड करके एलॉय बना सकें, जिससे कि इसकी स्ट्रेंथ को इंप्रूव कराया जा सके। और इस पर्टिकुलर टाइप के स्टील से आपको मैं बता देता हूं काफी अच्छे सरफेसेस के स्टील को तैयार किया जाता है, राइट। चलिए, तो ये ट्रू स्टेटमेंट है। अगला statement, the percentage of carbon content in cast iron is less than the percentage of carbon content in mild steel. देखिए माइल्ड स्टील के अंदर जो कार्बन परसेंटेज होता है 0.15 से 0.3% होता है, लेकिन एक कास्ट आयरन के अंदर ध्यान देने की बात यह है कि कार्बन परसेंटेज कितना होता है, 2 से 4% होता है। इसका मतलब यह है कि यह स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि कार्बन के अंदर, सॉरी कास्ट आयरन के अंदर कार्बन का परसेंटेज ज्यादा होता है, जिसकी वजह से कार्बन जो कास्ट आयरन होता है वो नेचर में थोड़ा सा ब्रिटल होता है और माइल्ड स्टील डक्टाइल बिहेव करता है गाइस, ठीक है ना। The percentage of carbon content in cast iron is always less than 0.1%, तो पहले ही गलत हो गया, क्योंकि हमने अभी अभी बात करी है कि कार्बन का परसेंटेज कास्ट आयरन में कितना होता है, 2 से 4% होता है। तो इस वजह से सिर्फ एक स्टेटमेंट सही बनता है, and that is everyone B is the right answer. और मैंने आप लोगों को हर टाइप के स्टील का परसेंटेज यहां पर लिखकर दे दिया है ताकि आप एग्जाम में जाएं तो आपको पता हो कि डेड स्टील उसे कहा जाता है जिसके अंदर कार्बन का परसेंटेज लेस देन 0.15% होता है, माइल्ड स्टील के अंदर 0.15 से 0.30, मीडियम कार्बन स्टील के अंदर 0.3 से 0.8, हाई कार्बन स्टील के अंदर 0.8 से 1.5, और एक खास बात कास्ट आयरन के अंदर 2 से 4%। जिस भी स्टील के अंदर, अच्छा एक स्टील होता है टूल स्टील, क्या मुझे बता सकते हैं टूल स्टील के अंदर कार्बन का परसेंटेज कितना होता है? एवरीवन प्लीज कमेंट, अपने अपने हिसाब से बता दो, ठीक है ना, बता दीजिए भाई। भाई टूल स्टील के अंदर कार्बन का परसेंटेज कितना होता है? एवरीवन प्लीज, यस एवरीवन, देखिए कोशिश करिए, गलत हो जाएगा, कोई आपको ना यहाँ पे डांट रहा है ना साबित कर रहा है कि भाई साहब आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, ठीक है ना। कोशिश करनी है, कोशिश करने वाला ही जीतता है दोस्त, ठीक है ना। तो टूल स्टील उसे कहा जाता है जिसके अंदर कार्बन का परसेंटेज एक परसेंट से अगर ऊपर है तो इसी टाइप के स्टील से हम टूल्स बनाने का जो जो टूल्स बनाए जाते हैं, ठीक है ना, वो इसी टाइप के स्टील से बनाए जाते हैं। उनके अंदर जो परसेंटेज ऑफ कार्बन है it is greater than one percent होता है, इसीलिए इसे टूल स्टील कहा जाता है। एवरीवन चलिए बहुत अच्छे, ठीक है। अगला question, which of the following types of rock exhibit less crushing strength when compared to the other mentioned type of rocks. तो अब आपको बताना है कि सबसे कम स्ट्रेंथ कौन देता है। इसमें लेटराइट देता है, ट्रैप देता है, ग्रेनाइट देता है या ग्निस देता है। अब देखो अंदाजा लगाएंगे, ठीक है ना। लेटराइट जो है हमारा एक सेडिमेंट्री रॉक होता है, ट्रैप जो है हमारा एक इग्नियस रॉक होता है, ग्रेनाइट जो है हमारा एक मेटामॉर्फिक रॉक होता है, ग्निस जो है हमारा एक मेटामॉर्फिक रॉक होता है। अब इन चारों टाइप्स के रॉक के अंदर जो सॉफ्ट नेचर दिखाने वाले रॉक हैं वो सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं। तो इसके अंदर जो बेस्ट सूटेबल आंसर होना चाहिए वो लेटराइट है। हालांकि मैंने अभी अभी आपको इसका एक वैल्यू भी प्रोवाइड किया था कि जो आपका लेटराइट का वैल्यू है वो दो से चार न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, यानी कि आप मेगा पास्कल भी कह सकते हैं। हालांकि आपको जो मैंने स्टोन्स यहां पर लिख कर दिए हैं इनकी वैल्यू आप याद रखेंगे क्योंकि वैल्यू पूछी जा सकती है। बसाल्ट के केस में डेढ़ सौ से दो सौ न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, ग्रेनाइट के केस में नब्बे से एक सौ बीस न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, ट्रैप के केस में अभी अभी इस पे सवाल पूछा भी गया था and that is three hundred to three eighty newton per mm square, marble के केस में अस्सी से एक सौ चालीस और ग्निस के केस में एक सौ पचास से दो सौ न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, ठीक है ना। तो आपसे अब यहां पर आपको क्लासिफिकेशन का भी ध्यान रखना है और आपको यह भी ध्यान रखना है कि भाई ठीक है, अब जैसे कि मैंने आपको कल जब हमारा डिस्कशन हुआ तो मुझे बताएंगे कि ग्रेनाइट किस क्लासिफिकेशन में आता है। तो ग्रेनाइट हमारा क्या है, एक इग्नियस रॉक है। एवरीवन प्लीज राइट डाउन, कल ही हमने इसको कोशिश की थी याद रखने की। ग्रेनाइट हमारा एक इग्नियस रॉक है, इग्नियस रॉक होने के साथ साथ एक इरप्टिव रॉक है, इरप्टिव रॉक होने के साथ साथ एक डार्क कलर्ड रॉक होने की वजह से ये एक इंट्रूसिव रॉक है, इंट्रूसिव रॉक होने के साथ साथ ये एक प्लूटोनिक रॉक है, ठीक है ना। प्लूटोनिक रॉक होने के साथ साथ ये एक अनस्ट्रेटिफाइड रॉक है, एक अनस्ट्रेटिफाइड रॉक होने के साथ साथ ये एक सिलिशियस रॉक है। तो देखिए एक ग्रेनाइट कितनी क्लासिफिकेशन के अंदर लाई करता है कि ये इग्नियस भी है, ये इरप्टिव भी है, ये इंट्रूसिव भी है, ये प्लूटोनिक भी है, ये अनस्ट्रेटिफाइड भी है और ये सिलिशियस रॉक भी है। यस एवरीवन, चलिए बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं। Which of the following types of stone show least water absorption capacity. इनमें से कौन सा ऐसा पत्थर है जो सबसे कम पानी एब्जॉर्ब करता है? ग्रेनाइट, शेल, सैंडस्टोन और लाइमस्टोन। तो ध्यान देने की बात यह है कि ग्रेनाइट आपका एक इग्नियस रॉक है, शेल आपका एक सेडिमेंट्री रॉक है, सैंडस्टोन आपका एक सेडिमेंट्री रॉक है, लाइमस्टोन आपका एक सेडिमेंट्री रॉक है। अब इसमें ध्यान देने की बात यह है कि सेडिमेंट्री रॉक नेचर में थोड़े से सॉफ्ट होते हैं और ये थोड़ा सा ज्यादा पानी एब्जॉर्ब करते होंगे। तो इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ग्रेनाइट जो है सबसे कम पानी एब्जॉर्ब करता होगा क्योंकि ये ज्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है ना। तो अब मैंने पिछली क्लास में आपको ये बताया भी था कि ग्रेनाइट की जो वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है that is one percent, shale की कितनी है दस परसेंट, सैंडस्टोन की कितनी है दस परसेंट, लाइमस्टोन की कितनी है दस परसेंट। हालांकि मैं इसकी एक टेबल भी आपको दे देता हूं कि स्लेट की वन परसेंट, ग्रेनाइट की वन परसेंट, शेल की दस परसेंट, सैंडस्टोन की दस परसेंट और लाइमस्टोन की भी दस परसेंट। तो इस हिसाब से आंसर आपका क्या बन जाता है गाइस, सबसे कम पानी एब्जॉर्ब करने वाला जो पत्थर बनता है, ठीक है ना, वो कौन सा बनता है, ग्रेनाइट बनता है। सभी बच्चों से मैं चाहूंगा कि सभी बच्चे अपनी तरफ से एक एक लाइक जो है सेशन के अंदर जरूर करें, क्योंकि नंबर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं that are around three hundred and the number of likes are less than half, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। What is the value of Poisson's ratio of structural steel within elastic range? तो भाई हमें पता है कि हम स्टील की जो स्ट्रेंथ है विद इन इलास्टिक रेंज ही जज करते हैं, इसलिए उसका जो पॉइजन्स रेशियो है वो भी विद इन इलास्टिक रेंज देखा जाएगा। इस पे कई सारे सवाल बन सकते हैं। तो कई सारे सवाल क्या बन सकते हैं, सबसे पहले पॉइजन्स रेशियो पे आ जाता हूं। तो जो पॉइजन्स रेशियो है वो कितना होता है, 0.3 होता है स्टील का, लेकिन इसके साथ साथ उसकी डेंसिटी पूछी जा सकती है that is 7850 KG per metre cube. आपसे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी पूछी जा सकती है जिसका न्यूमेरिकल में बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है आपके two into ten to the power five newton per M M square. इसके अलावा आपसे मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी पूछी जा सकती है zero point seven six nine into ten to the power five newton per M M square. Coefficient of thermal expansion पूछा जा सकता है, ठीक है ना, twelve into ten to the power minus six per degree Celsius. तो ये सारे पैरामीटर पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने जो जो पैरामीटर आपसे पूछे जाते हैं वो सारे इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स आप लोगों को पीडीएफ में लगे हुए भी मिल जाएंगे। जो भी चीजें मैं बता रहा हूं, जो लिख रहा हूं, वो सब पीडीएफ में मिल जाएंगी। मेरा, मैं मानता हूं कि अभी आपका फोकस सिर्फ और सिर्फ क्लास होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, the symbol use for rimmed steel. Rimmed steel के लिए हम कौन सा साइन यहां पर इस्तेमाल करते हैं, एस के, आर या फिर आर एस, रिम्ड स्टील, या फिर के, ठीक है। तो देखिए रिम्ड स्टील, अभी हमने किल्ड स्टील की बात करी है। किल्ड जो है पूरी तरह से क्या होता है, डीऑक्सीडाइज स्टील था, लेकिन यहां पर रिम्ड स्टील क्या है, एक पार्शियली, एक पार्शियली डीऑक्सीडाइज स्टील होता है, ठीक है ना, ये एक पार्शियली डीऑक्सीडाइज स्टील होता है। तो देखिए मैंने इसीलिए जो भी क्वेश्चंस मेरे को एई से, जेई से, ईएसई से और अपने थ्रू भी मुझे लगते थे कि इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, वो सारे क्वेश्चंस इस सेशन के अंदर मैंने रखे हैं और आपको ये महसूस भी हो रहा होगा। तो रिम्ड स्टील के लिए जो साइन इस्तेमाल किया जाता है that is are. हालांकि रिम्ड स्टील का इस्तेमाल बेसिकली स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, ठीक है ना, स्टील की फॉर्मेबिलिटी को बढ़ाने के लिए किया जाता है, ठीक है ना, ताकि हम स्टील को आसानी से रोल कर सकें, आसानी से ड्रॉ कर सकें और आसानी से स्पिन कर सकें। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि रोल करके उसके जैसे हम पाइप बना सकें, ठीक है ना, या बार्स बना सकें, ड्रॉ करके उसकी प्लेट्स बना सकें, ठीक है ना, स्पिन करके जैसे आपको स्टील की कटोरी बनानी है तो जब तक आप स्टील को आसानी से स्पिन नहीं कर पाएंगे उसका कुछ सर्कुलर कटोरी टाइप नहीं बना पाएंगे, ठीक है ना। तो इसीलिए इसके लिए सिंबल जो इस्तेमाल होता है दैट इज आर। और किल्ड स्टील को भी मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था, ठीक है ना। तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा, बी बन जाएगा या फिर आप कह सकते हैं टू बन जाएगा। बहुत अच्छे, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। The compressive strength of stone is found by attrition test, crushing strength test, hardness test या फिर इंपैक्ट टेस्ट। तो ध्यान देने की बात यह है कि हम स्टोन्स के अंदर कई सारे टेस्ट परफॉर्म करते हैं, मैं सारे टेस्ट आपको बता देता हूं, ठीक है ना। एब्रेशन टेस्ट किया जाता है रेजिस्टेंस टू एब्रेशन यानी कि हार्डनेस निकालने के लिए डॉरीज मशीन पे, ठीक है ना। एट्रीशन टेस्ट किया जाता है रेट ऑफ वियर रेजिस्टेंस निकालने के लिए डेवल्स टेस्टिंग मशीन पे। क्रशिंग टेस्ट किया जाता है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ निकालने के लिए कंप्रेसिव टेस्टिंग मशीन यानी कि सीटीएम मशीन में। स्मिथ टेस्ट किया जाता है ड्यूरेबिलिटी निकालने के लिए, ठीक है ना, in the form of soluble matter, ठीक है ना। बार्ड टेस्ट भी किया जाता है ड्यूरेबिलिटी निकालने के लिए फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस के फॉर्म में, ठीक है ना। एसिड टेस्ट भी किया जाता है ड्यूरेबिलिटी निकालने के लिए वेदरिंग रेजिस्टेंस के फॉर्म में। क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट, ये चारों के चारों ऐसे टेस्ट हैं जो कि आप बेसिकली किस लिए परफॉर्म करते हैं, ड्यूरेबिलिटी ऑफ स्टोन निकालने के लिए, ठीक है ना। उसके बाद है हार्डनेस टेस्ट। हार्डनेस टेस्ट जो है बेसिकली आप रेजिस्टेंस टू एब्रेशन निकाल रहे हैं डॉरिस टेस्टिंग मशीन पे, पहली चीज। दूसरी चीज पे जो स्केल इस्तेमाल किया जाता है दैट इज मोज स्केल, ठीक है ना। मोज स्केल पे ऑर्थोक्लेस की क्या हार्डनेस होती है आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। इंपैक्ट टेस्ट किया जाता है टफनेस निकालने के लिए, और वाटर एब्जॉर्प्शन टेस्ट किया जाता है वाटर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी निकालने के लिए, जो कि एक अच्छे बिल्डिंग स्टोन के लिए पांच परसेंट से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। वेरी नाइस गाइस, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। A brick which is cut in such a way, आपको बताना है एक ब्रिक जिसको हमने कुछ इस तरह से काटा है that the width at one end is half that of a full brick, कि भाई मेरे पास एक ईंट थी, मैंने मान लिया ये, और मैंने इसको कुछ इस तरह से काटा कि एक एंड पर उसकी जो विड्थ है वो आधी है, यानी कि वो विड्थ कुछ इस तरह रही होगी ईंट, और ये शेडेड रीजन में मेरे पास ईंट रह गई होगी। जैसे कि अगर आप किंग क्लोजर का ऑप्शन देखें तो इसमें मैंने क्या किया, एक ट्रायंगुलर पोर्शन काट के अलग कर दिया है, ठीक है ना। अगर माइटर्ड क्लोजर की बात करें तो मैंने यहां पर कुछ इसका एक तरफ से एक चौथाई हिस्सा लेंथ का कम कर दिया है। बेवेल्ड क्लोजर की बात करें तो ये कुछ हमें कुछ ऐसा ही नजर आ रहा है, यस और नो। और क्वीन क्लोजर में तो मैंने अलोंग द लेंथ सीधे सीधे काट दिया था, मेरे पास आधी ईंट बच गई थी। तो यहां पर बेस्ट सूटेबल आंसर क्या हो सकता है, बेवेल्ड क्लोजर ब्रिक, ठीक है ना। ये कैसी ब्रिक है? एक बेवेल्ड क्लोजर ब्रिक है गाइस, ठीक है। अब यहां पर अगर देखें तो मैंने सभी टाइप्स की ब्रिक आपके लिए ऐड कर दी है सेशन के अंदर, ताकि आप क्लास के बाद हर तरीके की ब्रिक को रिवीजन के फॉर्म में देख सकें। फिर भी मैं बता देता हूं, ठीक है ना, माइटर्ड क्लोजर ब्रिक तो मैंने बता दी है, ठीक है ना। हाफ बैट ब्रिक को मैंने क्या किया है, <coughs> आधा काट के अलग कर दिया। क्वार्टर बैट ब्रिक के अंदर मैंने क्या किया है, ठीक है ना, मैंने एक चौथाई अलोंग the width काट के ब्रिक रख ली है, ठीक है ना। बेवेल्ड बैट के अंदर मैंने क्या किया है, एक तरफ से आधी लेंथ ली है, एक तरफ से वन फोर्थ कम करी है, और ये मेरे पास ब्रिक बची है शेडेड रीजन में बस, ठीक है ना। तो this is nothing but आपकी क्या, बेवेल्ड बैट ब्रिक। तो आपको सभी टाइप्स के ब्रिक पता होनी चाहिए, उसकी लैंग्वेज फॉर्म करेगा इसी तरह से, और आपको बताना होगा कि किस ब्रिक की बात वो कर रहा है, ठीक है ना। चलिए, तो देखिए बहुत सारे बच्चों के साथ एक प्रॉब्लम आ रही है, मैं उनको बता देता हूं। कई सारे बच्चों ने मेरा पुराना टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किया हुआ है, जिसकी वजह से वो पुराने टेलीग्राम ग्रुप में मेरी रोज पीडीएफ ढूंढ रहे हैं और उनको नहीं मिल रही है। तो मैं बताना चाहता हूं कि जो मेरा नया टेलीग्राम ग्रुप है टेस्टबुक पर, ठीक है ना, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यदि आपने नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लें, और सभी नोट्स भी आपको मिल जाएंगे उसमें से, और आज की क्लास की पीडीएफ भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, परेशान मत होइए बस। The quality of structural steel is normally identified by, ठीक है ना, yield stress, ultimate stress, proof stress या फिर नन ऑफ the above. तो मैं जानता हूं स्ट्रक्चरल स्टील की जो स्ट्रेंथ है, मैंने इसका स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व बनाया था, ठीक है ना, और ये कुछ इस तरह का बन के आया था, ठीक है ना। तो स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व के अंदर मैंने जो इसकी स्ट्रेंथ मार्क की है वो लोअर यील्ड पॉइंट पे की है, यानी कि यील्ड स्ट्रेस को मैंने उसकी क्वालिटी जज करने के लिए बेसिकली इस्तेमाल किया है। क्यों? क्योंकि यील्ड स्ट्रेस तक जो यहाँ पे डिफॉर्मेशन आती है, जो स्ट्रेन आता है वो छोटा होता है, और हम अपने स्ट्रक्चरल स्टील के अंदर ज्यादा डिफॉर्मेशन अलाउ नहीं करते। अब इसके लिए कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जो आपसे पूछे जा सकते हैं वो भी मैंने साथ में ऐड कर दी, अभी अभी हमारी चर्चा भी हुई थी, ठीक है ना। तो इसमें जो बहुत इंपॉर्टेंट है that is modulus of elasticity, density and Poisson's ratio, ये तीन खासकर पूछे जाते हैं। लेकिन पिछले साल एक एग्जाम में मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी पूछा गया था, एंड that is, सभी लोग लिखकर बताएंगे, 0.769 into ten to the power five mega pascal, या फिर आप कह सकते हैं न्यूटन पर एम एम स्क्वायर, ठीक है ना। तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा, ए बन जाएगा। बहुत अच्छे। As per Indian standard specification, the minimum time for initial setting of ordinary Portland cement is 20 minutes, 30 minutes, 60 minutes या फिर 10 आवर्स। तो देखिए एक ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए, ठीक है ना, आपको इसका तो बताना ही बताना है, लेकिन आपको यह भी बताना है कि एक आ, कैसे सीमेंट के लिए, हाई एलुमिना सीमेंट के लिए जो इनिशियल सेटिंग टाइम होता है वो कितना होता है, हाई एलुमिना सीमेंट के लिए भी बताएंगे साथ साथ। तो देखिए ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट एक ओपीसी, चाहे वो 33 ग्रेड का हो, चाहे वो 43 ग्रेड का हो, चाहे वो 53 ग्रेड का हो, ठीक है ना, आपकी जो सेटिंग टाइम है, इनिशियल सेटिंग टाइम, ठीक है ना, वो 30 मिनट से कम नहीं होना चाहिए। सो आंसर क्या हो जाएगा, 30 मिनट्स। हालांकि इससे कुछ नए क्वेश्चंस और भी बन सकते हैं, तो मैं इसकी पूरी टेबल आपको दे रहा हूं जिसमें सारे इंडियन स्टैंडर्ड कोड भी लिखे हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि मुझे इसकी फाइननेस की वैल्यू बता दीजिए, तो फाइननेस की वैल्यू जो है वो तीनों ही ग्रेड के लिए 225 मीटर स्क्वायर पर केजी होती है, यानी कि आप कह सकते हैं 2250 सेंटीमीटर स्क्वायर पर ग्राम। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है कि लीच चैटलेस एक्सपेंशन मैक्सिमम कितना हो सकता है, तो नॉट ग्रेटर देन 10 mm। आपसे ऑटोक्लेव एक्सपेंशन पूछा जा सकता है, तो जितना मैं आपको बता रहा हूं कमेंट सेक्शन में लिखते चले जाएंगे गाइस, ठीक है ना। Not greater than 0.8%। Le Chatelier's expansion only due to lime signify करता है, लेकिन ऑटोक्लेव एक्सपेंशन जो है वो लाइम एंड मैग्नीशिया दोनों को रिप्रेजेंट करता है, उसकी दोनों की वजह से जो अनसाउंडनेस एक सीमेंट में आती है, ठीक है ना। और इसके अलावा आपसे तीन दिन पे स्ट्रेंथ पूछी जाती है। कई जगहों पर ओपीसी 33 ग्रेड के सीमेंट की जो स्ट्रेंथ दी गई है, मैं आपको बताना चाहूंगा 11 मेगापास्कल दी गई है, कई जगहों पर 15 मेगापास्कल दी गई है, जो कि गलत आंसर है। तीन दिन में जो ओपीसी 33 ग्रेड का सीमेंट है वो कितनी स्ट्रेंथ गेन करता है, 16 मेगापास्कल। कितनी गेन करता है, 16 मेगापास्कल। सभी लोग लिखकर बताएंगे, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीजें मैं बताते चल रहा हूं आपको। चलिए अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं। The dressing of stone is done immediately after curing, after seasoning, after three months of curing या जस्ट बिफोर कंस्ट्रक्शन। ड्रेसिंग मतलब एक पत्थर को आप तोड़ कर लाए और उस पत्थर का शेप कुछ ये था, आपने उसको काट पीट कर छैनी हथौड़े की मदद से उसको एक फिक्स शेप एंड साइज दे दिया, जिसकी वजह से उसका शेप अच्छा हो जाएगा, जिसकी वजह से उसका साइज अच्छा हो जाएगा, जिसकी वजह से मतलब बेसिकली वो देखने में बेहतर लगेगा और उसमें कोई छोटे मोटे क्रैक्स या डिफेक्ट होंगे तो वो भी रिमूव हो जाते हैं, ठीक है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि ड्रेसिंग ऑफ स्टोन जो है immediately after quarrying of stones की जाती है। इमीडिएटली इसके बाद की जाती है, क्वेरिंग ऑफ स्टोन्स के तुरंत बाद कर ली जाती है। बहुत अच्छे जय साहब। The flakiness of aggregate has the following effect on the strength of the concrete in which it is used. ठीक है ना। तो फ्लेकीनेस ऑफ एग्रीगेट, मान लेते हैं कि एक एग्रीगेट जो है वो फ्लेकी है नेचर में, और अगर अगर वो फ्लेकी है तो एग्रीगेट की फ्लेकीनेस काम करेगी, और उस फ्लेकी एग्रीगेट की मदद से आपने क्या बना लिया है, एक कंक्रीट बना लिया है, तो स्ट्रेंथ पर क्या फर्क पड़ने वाला है गाइस, ठीक है ना। तो देखिए अगर मैं एक फ्लेकी एग्रीगेट का इस्तेमाल करता हूं, यानी कि एक नुकीले टाइप के एग्रीगेट का पत्थर का, तो अगर मैं इससे कंक्रीट बनाऊंगा तो ये इजीली अंडर द लोड क्या हो जाता है, पाउडर हो जाता है। और पाउडर हो जाने की वजह से क्या दिक्कत आती है कि इसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है, तो डिक्रीजेस द स्ट्रेंथ.
अब इसके साथ साथ इससे एक सवाल और भी पूछा जाता है गाइज, एंड that is कि भाई फ्लेकी एग्रीगेट का जो डायमेंशन है वो क्या होता है, तो उसका जो लीस्ट डायमेंशन होता है वो उसके एवरेज डायमेंशन से कितना बड़ा या कितना छोटा होता है, आप कमेंट करके बताएंगे। कितना बड़ा या कितना छोटा होता है आप कमेंट करके बताएंगे। तो लीस्ट डायमेंशन, ठीक है ना, least dimension is less than is less than sixty percent of mean dimension, उसके मीन डायमेंशन से 60% छोटा होता है एवरीवन, ठीक है ना। कितना छोटा होता है? 60% छोटा होता है। बहुत अच्छे गाइस, ठीक है। तो ये सब सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा आपसे ये भी मैंने एक एडिशनल टेबल आपके लिए यहाँ पे ऐड करी है जिससे कि आपसे सवाल बनते हैं। इसमें दो वैल्यूज मैंने खास हाईलाइट करी है पूरी टेबल के अंदर जो कि पूछी जाती हैं कि बिटुमिनस कंस्ट्रक्शन अगर आप कर रहे हैं, कोई कोई बिटुमिनस कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो अलाउबल फ्लेकीनेस इंडेक्स कितना होता है, सभी लोग लिखकर बताएंगे 25%। अगर आप two coat bituminous surface dressing कर रहे हैं तो फिर अलाउबल फ्लेकीनेस इंडेक्स कितना होता है, 25%, ठीक है ना। इसके साथ साथ एक और बोलूंगा याद रखने के लिए कि वाटर बाउंड मैकेडम कंस्ट्रक्शन के अंदर वियरिंग कोर्स के लिए अलाउबल फ्लेकीनेस इंडेक्स कितना होता है, 15%। तो ये तीन वैल्यू खास याद रखेंगे, बाकी याद रखें ना रखें, लेकिन इन तीनों को आप याद जरूर रखेंगे गाइज, ठीक है ना, क्योंकि ये एग्जाम में पूछी जाती हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा गया है, ये पूछा जा सकता है, इसलिए मैं जितने भी क्वेश्चन आज के सेशन में लगभग 80-100 क्वेश्चन कराने वाला हूं और इस सेशन के अंदर उसके साथ साथ क्वेश्चन के साथ क्वेश्चन बनाते हुए चल रहा हूं ताकि 100 में 200 का इफेक्ट आए, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। The addition of pozzolana to cement results in increased curing time, decreased curing time, increase in early strength time या इंक्रीज इन स्ट्रेंथ। देखिए पोजोलानिक मटेरियल जो होते हैं बेसिकली सिलिशियस मटेरियल होते हैं, जैसे कि fly ash, rice husk, silica fume, ठीक है ना। अब इनकी अपनी कोई स्ट्रेंथ नहीं होती, लेकिन इनको सीमेंट के साथ मिला दिया जाए तो पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट बनाया जा सकता है। तो पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट की जो है अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ती है, अर्ली स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाती है, ठीक है ना। पोजोलानिक मटेरियल्स की वजह से अर्ली स्ट्रेंथ में डिक्रीमेंट देखने को मिलता है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ में कहीं ना कहीं इंक्रीज देखने को मिलता है, लेकिन उससे क्योरिंग टाइम इंक्रीज हो जाता है, ठीक है ना। पोजोलानिक मटेरियल जो है वो बेसिकली श्रिंकेज बढ़ाते हैं, लेकिन इसमें ध्यान देने की बात यह है कि एक पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट के अंदर श्रिंकेज लगभग लगभग एक ओपीसी सीमेंट के बराबर होता है, क्योंकि हम उसके मैन्युफैक्चरिंग में उसमें जो श्रिंकेज है उसको कुछ इंग्रेडिएंट्स की मदद से कॉम्पनसेट करा लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट में क्या ओपीसी सीमेंट के कंपैरिजन में ज्यादा श्रिंकेज होता है, तो नहीं, नहीं होता। लेकिन अगर आपसे पूछा जाता है कि पोजोलाना की वजह से क्या श्रिंकेज बढ़ता है, घटता है या कोई चेंज नहीं आता, तो पोजोलाना की वजह से श्रिंकेज बढ़ता है, ठीक है ना। तो इंक्रीजेज क्योरिंग टाइम, ठीक है ना, और उसके साथ साथ वो आ, वो भी बढ़ाता है, श्रिंकेज भी बढ़ाता है। इसमें मैंने लिखा भी था कहीं, चलो ठीक है, कोई बात नहीं इसमें, हाँ ये रहा इंक्रीज श्रिंकेज, ठीक है, तो ये एक चीज। अच्छा दूसरा पॉइंट ये भी है कि इसकी वजह से हीट ऑफ हाइड्रेशन कम प्रोड्यूस होती है, अल्टीमेट स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, ब्लीडिंग होने के चांसेस कम हो जाते हैं, सेग्रीगेशन होने के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है ना, हनी कॉम्बिंग बनने के चांसेस कम हो जाते हैं, वाटर इवेपोरेशन रिड्यूस हो जाता है। तो जितने भी एडवांटेजेस हैं पोजोलाना को ऐड करने के सीमेंट में, वो सारे एडवांटेजेस मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिए हैं और आपको पीडीएफ में भी मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला यहां पर है the recommended compression strength of A class brick as per Bureau of Indian Standard is. Bureau of Indian Standard के हिसाब से आपको बताना है कि जो ए क्लास की ब्रिक होती है, ठीक है ना, उसकी स्ट्रेंथ कितनी होती है, 25 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, 20 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर, 14 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर या नन ऑफ these. देखिए हमने IS 1077 के हिसाब से क्लासिफिकेशन की थी। IS 1077 तो ये कहता था कि भाई अगर क्लास अप टू 12.5 है तो मैं 20 आ, जो नहीं नहीं वो, वो तो स्ट्रेंथ वाला हो गया ना, ठीक है। दूसरा फर्स्ट क्लास ब्रिक की जो स्ट्रेंथ है वो 10 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होनी चाहिए कम से कम, सेकंड क्लास की कम से कम भाई साढ़े सात होनी चाहिए, और आपकी जो थर्ड क्लास की ब्रिक है उसकी कम से कम 5। लेकिन यहाँ पे दो क्लासिफिकेशन आपको और याद रखनी है, and that is Bureau of Indian Standard के हिसाब से that class ए जो ब्रिक है उसकी स्ट्रेंथ 7 से 14 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर के बीच में होती है, और आपकी जो क्लास ए ए टाइप की ब्रिक होती है उसकी strength greater than 14 newton per mm square होती है, greater than 14 newton per mm square. तो पर यहां पर जो बेस्ट सूटेबल आंसर बनता है that is C, 14 newton per mm square, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Red colour of brick is due to. अच्छा एक चीज और भी बताएंगे कि ब्रिक को कंस्ट्रक्शन पर्पस के लिए अगर मैं इस्तेमाल भी करना चाहता हूं तो कम से कम स्ट्रेंथ कितनी होनी चाहिए एक ब्रिक की, ये भी आप मुझे बताएंगे क्योंकि एग्जाम में पूछा जाएगा। The red colour of brick, जो ईंट का लाल रंग होता है वो किसकी वजह से होता है और वो कितनी परसेंटेज में एक ब्रिक में अवेलेबल होता है, ये बताना है। तो आयरन ऑक्साइड, सिलिका, मैग्नीशिया या एलुमिना। देखिए आयरन ऑक्साइड आपकी ब्रिक को स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, हार्डनेस प्रोवाइड करता है और इसके साथ साथ उसको रेडिश ब्राउन कलर भी प्रोवाइड करता है, यानी कि iron oxide is the right answer. दूसरी बात, जो सिलिका है वो आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है, ठीक है ना, और प्रिवेंट करता है एक ब्रिक के अंदर की श्रिंकेज, क्रैकिंग या वर्पिंग ना हो, 50 से 60% होता है। आयरन ऑक्साइड की जो प्रेजेंस है वो एक ब्रिक के अंदर लगभग 5 से 6% होती है, ठीक है ना। उसके बाद मैग्नीशिया जो है लेस देन 1% होता है और एलुमिना 20 से 30% जो कि रिक्वायर्ड प्लास्टिसिटी देता है, ठीक है। तो यहां पर आपका आंसर क्या होना चाहिए, आयरन ऑक्साइड होना चाहिए। अब सवाल यह भी बनता है कि भाई अगर आयरन ऑक्साइड जरूरत से ज्यादा मात्रा में एक ब्रिक के अंदर अवेलेबल हो तो क्या हो सकता है ब्रिक के अंदर। तो पहला सवाल जो मेरा था कि भाई एक इस ब्रिक को इस्तेमाल करने के लिए ही एकमात्र कम से कम उसकी स्ट्रेंथ साढ़े तीन न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होनी चाहिए, not less than 3.5 newton per mm square. दूसरा सवाल जो मैंने अभी पूछा कि भाई यहां पर आयरन ऑक्साइड अगर जरूरत से ज्यादा मात्रा में होता है तो ब्रिक को वो डार्क कलर की बना देता है और ब्रिक, उसी ब्रिक को डिग्रेड करना शुरू कर देता है, जो कि हम नहीं चाहते गाइस, ठीक है ना। चलिए, the Mohs scale is used to measure which property of a stone, ठीक है ना। और आपको यह भी बताना है कि मोह स्केल पे आपको यह बताना है ऑर्थोक्लेज, जो ऑर्थोक्लेज एक मिनरल होता है, ठीक है ना, मोह स्केल पे उसकी कितनी वैल्यू होती है। तो मोह स्केल बेसिकली यहां पर एक ब्रिक की, या फिर आप कह सकते, सॉरी ब्रिक की कह रहा हूं, स्टोन की, स्टोन की बेसिकली हार्डनेस निकालने के काम आता है। क्या निकालने के काम आता है? हार्डनेस। और जो ऑर्थोक्लेज है उसका जो मोह स्केल पे वैल्यू होता है that is 6। बहुत अच्छे, किसने बोला ये? सुजीत नागर जी, बहुत अच्छे, ठीक है ना। ऑर्थोक्लेज की वैल्यू कितनी होती है? 6। तो टैल्क की वैल्यू 1, जिप्सम की 2, कैल्साइट की 3, फ्लोराइट की 4, एपेटाइट की 5, ऑर्थोक्लेज की 6, क्वार्ट्ज की 7, टोपैज की 8, सफायर की 9 और डायमंड की 10, ठीक है ना। तो ये वैल्यूज आपसे पूछी जाती हैं पेपर में, इसलिए मैं एक एक चीज को आप लोगों को साथ में एडिशनल डिटेल्स भी बताते हुए चल रहा हूं। एग्जाम में जो क्वेश्चन बनेगा आप फोड़ देंगे, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। H S L A steel stands for, तो आपको देखने को मिल रहा होगा एक नया टाइप का स्टील की यहाँ पे बातचीत चल रही है, that is H S L A. तो एच एस एल ए का क्या फुल फॉर्म होता है? High strength low alloy steel, high stiffness low activation steel, high suplex low articulate steel या high soundness low action steel. तो बेसिकली अगर मैं यहां पे बात करता हूं तो इसका मतलब होता है high strength low alloy steel. ये बेसिकली इसलिए बनाया जाता है ताकि हम स्टील के अंदर अगर छोटी सी अमाउंट में, जैसे कि मॉलीबेडनम स्टील एक टाइप का स्टील है, कौन से टाइप का स्टील? मॉलीबेडनम स्टील। तो मॉलीबेडनम स्टील के अंदर लगभग 0.2 से 0.4% लगभग सिर्फ मॉलीबेडनम ऐड किया जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत बढ़ जाती है। और जब हमने देखा है, कई बार हमने देखा है कि अगर हम मेटल को हीट कर देते हैं तो वो सॉफ्ट हो जाता है। लेकिन आपने देखा होगा आपकी बाइक में गियर होता है, एक्सल होते हैं, आपकी कार में गियर होता है, एक्सल होते हैं। तो गियर और एक्सल में जो स्टील इस्तेमाल होता है वो मॉलीबेडनम स्टील होता है, और ये ज्यादा टेम्परेचर पर भी ज्यादा अच्छी जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होती है वो प्रोवाइड करने का काम करता है। जैसे कि आप रेल के अंदर मैग्नीज स्टील इस्तेमाल करते हैं, तो मैग्नीज अगर आप स्टील में 12 से 15% मिला देते हैं तो उसकी रेजिस्टेंस टू एब्रेशन यानी कि हार्डनेस बहुत बढ़ जाती है, तो रेलवे में इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए आपने देखा होगा रेल की पटरी हल्की हल्की लाल सी महसूस होती है, वो इसी वजह से होती है। And that is nothing but high strength low alloy steel. बहुत अच्छे, हालांकि इसके बारे में मैंने सब कुछ यहां पर लिख भी दिया है, आप जो भी मैंने बातें बताई हैं वो इसमें आपको लिखी हुई भी मिल जाएंगी और कुछ स्क्रीन पर लिखी हुई मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए, chief constituent of every brick producing clay 20 to 30% is silica, lime, alumina, magnesia. JE साहब ध्यान देना है कि भाई चीफ कॉन्स्टिट्यूएंट एक ब्रिक का, ठीक है ना, जो है 20 से 30 परसेंट में। देखिए मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट तो इसका सिलिका होता है, लेकिन जो सेकंड मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट है एक ब्रिक का वो एलुमिना होता है एंड वो 20 से 30 परसेंट में होता है। और आपसे एक सवाल पूछा जा सकता है कि मुझे बताइए कि एक गुड ब्रिक अर्थ किसे कहते हैं, ठीक है ना। अगर आपसे ये सवाल पूछा जाता है कि एक गुड ब्रिक अर्थ किसे कहा जाता है, तो आप कह सकते हैं एक गुड ब्रिक अर्थ यानी कि एक अच्छी मिट्टी ईंट बनाने के लिए उसे कहा जाता है जिसके अंदर एलुमिना की परसेंटेज 20 से 30 परसेंट होती है, ठीक है ना। तो एलुमिना 20 से 30 परसेंट, वेरी नाइस, बहुत अच्छे। अगला है कवर्ड इलेक्ट्रोड्स। अगला नया क्वेश्चन है, covered electrode shall conform to IS dash और IS dash as appropriate. अब यहां पर सवाल बनता है कि सवाल किसका है, थोड़ा सा समझ में ही नहीं आ रहा, ठीक है ना, और ये एग्जाम में पूछा गया सवाल है, नया सवाल है, ठीक है। तो कवर्ड इलेक्ट्रोड्स बेसिकली आपने बातचीत कभी सुनी होगी कार्बन मैग्नीज स्टील की, और मैं अभी अभी कह रहा था कि आपने एक मैग्नीज स्टील बनाया, कैसे बनाया, स्टील के अंदर 12 से 15 परसेंट मैग्नीज मिला दिया। अब इस कार्बन मैग्नीज स्टील के अंदर अगर आपको क्या करनी है, वेल्डिंग करनी है, आर्क वेल्डिंग करनी है, तो आप कवर्ड इलेक्ट्रोड की मदद से करते हैं, जिसके लिए जो इन, जो स्पेसिफिकेशन है वो I S eight one four और I S three one three nine five से बेसिकली क्या की जाती है, कैरी की जाती है। तो ये सवाल आपसे एग्जाम में पूछा जाता है गाइस, ठीक है ना, और आपको इस पे ध्यान देना होगा, ठीक है। मैंने जो अपना मेरा अचीवर्स बैच है टेस्टबुक की एप्लीकेशन पे, उसके अंदर मैंने ये सारे टॉपिक्स डिटेल में कवर किए हैं। तो अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो अभी अभी मैंने सब्जेक्ट शुरू किया है बिल्डिंग मटेरियल्स, और उसमें अभी तक तीन चार लेक्चर हुए हैं, आप ज्वाइन कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, the thin layer of sap between sapwood and inner bark is called the dash layer, medullary, sap, cambium या फिर ओपिथ। देखिए अगर आप एक स्ट्रक्चर देखते हैं और ये स्ट्रक्चर किसका होता है, एक्सोजेनस ट्रीज का होता है या एंडोजेनस का, आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है ना। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे एक सैपवुड और बार्क के बीच की जो थिन लेयर होती है उसे हम प्यार से बुलाते हैं चुन्नू मुन्नू। क्या बुलाते हैं गाइस, सभी लोग लिखकर बताएंगे। हम उसे प्यार से चुन्नू मुन्नू बुलाते हैं, क्योंकि हमने पिथ को क्या नाम दिया था, पिथ को हमने नाम दिया था, ठीक है ना, दादाजी, ठीक है ना। जिसने क्लास नहीं करी हो कैसे क्या था ये आप देखेंगे, टिम्बर की क्लास आप खोल सकते हैं, ठीक है ना। हार्डवुड को नाम दिया था पापा जी, पिताजी। सैपवुड को नाम दिया था जेई साहब, यानी कि आप थे, तो आप कौन है, सैपवुड हैं। कैम्बियम लेयर थे आपके चुन्नू मुन्नू, मेड्यूलरी रेस थी माता जी, मदर, और बार्क था आपके घर की दीवारें, वॉल, एनुअल रिंग्स थी, ठीक है ना, एज ऑफ द ट्री बताने के लिए। तो बेसिकली यहां पर जो आपकी लेयर है सैपवुड और बार्क के बीच में, that is cambium layer. So यहां पर आंसर क्या होना चाहिए? सी होना चाहिए। और ये future growth of the future growth of the tree के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं, ठीक है ना। सैपवुड जो है वो प्रेजेंट ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसीलिए उनका नाम जेई साहब रखा गया है, क्योंकि आपकी घर की ग्रोथ के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? आप रिस्पॉन्सिबल हैं। तो अपने घर के आप क्या हैं? सैपवुड हैं। क्या है? लिखकर बताएंगे, सैपवुड, ठीक है ना। इसीलिए आपका नाम, तो आपके घर में से अगर आपको निकाल दिया जाए तो आपके घर की ग्रोथ क्या हो जाती है? खत्म हो जाती है। इसलिए ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Paints which are used to preserve timber from white ants, यानी कि सफेद चींटी, यानी कि दीमक से बचाने के लिए, ठीक है ना, दीमक से बचाने के लिए जो इस्तेमाल किए जाते हैं पेंट, उनको क्या कहा जाता है? सोलिग्नम पेंट कहा जाता है, केमिकल सॉल्ट कहा जाता है, ऑयल पेंट कहा जाता है, क्रियोसॉट ऑयल कहा जाता है। तो ध्यान देने की बात यह है कि इसमें दो तरीके के प्रिजर्वेटिव हमने इस्तेमाल किए थे, मैंने पिछली क्लास में आपको बताया है। एक है आस्कू ट्रीटमेंट और दूसरा है सोलिग्नम पेंट। दोनों में बस यही अंतर था कि आस्कू ट्रीटमेंट जो है वो कलरलेस होता है, उसका अपना कोई कलर नहीं होता, लेकिन सोलिग्नम पेंट्स की मदद से जो कलर आप चाहें लकड़ी पर वो कलर भी ला सकते हैं, तो प्रिजर्वेटिव की तरह भी काम करता है और कलर भी ला सकते हैं। दूसरा है कोलतार। कोलतार जो है वो फायर रेजिस्टेंस के लिए होता है, ठीक है ना, इसकी अपीयरेंस अच्छी नहीं होती है लेकिन फायर रेजिस्टेंस अच्छी देता है। सोडियम सिलिकेट फायर रेजिस्टेंट बनाने के काम आता है और जिस प्रोसेस से इसको लकड़ी पे लगाया जाता है उसको कहा जाता है सरेबल्स प्रोसेस। और पिछले से पिछले साल एक सवाल इंजीनियरिंग सर्विसेज में पूछा गया था कि फायर रेजिस्टेंट बनाने के लिए और कौन सा केमिकल हम इस्तेमाल कर सकते हैं। देन आपको मैंने हाईली रिकमेंड किया था, आप याद रखेंगे एल्यूमिनियम सल्फेट। सभी लोग लिखकर बताएंगे क्या? Aluminium sulphate. सो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा। बहुत अच्छे, सोलिग्नम पेंट्स। अगला है the plunger weight in Vicatt's apparatuses. तो वाइकेट्स एपरेटस का इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं? वाइकेट्स एपरेटस का इस्तेमाल हम लोग कंसिस्टेंसी टेस्ट करने के लिए करते हैं। और कौन सा टेस्ट आप मुझे करके बताएंगे। तो सीमेंट के अंदर जो वाइकेट्स एपरेटस इस्तेमाल किया जाता है, मैंने क्लास में आपको इसकी पिक्चर भी दिखाई थी, इससे तीन सवाल बन सकते हैं, ध्यान देंगे वो कौन से तीन सवाल हैं। एक, इसका क्या वजन होता है प्लंजर का, तो 300 ग्राम होता है, आपने टिक कर दिया। इसके अलावा मुझे बताइए आप जो दूसरा टेस्ट करते हैं वो कौन सा करते हैं? वो करते हैं setting time test. Setting time test भी वाइकेट्स एपरेटस से ही किया जाता है। इसमें वाइकेट्स एपरेटस में जो मोल्ड होता है उसकी हाइट कितनी होती है, सभी बताएंगे 40 mm होती है। इसके अलावा एक और सवाल आपसे पूछा जा सकता है, जब आप इनिशियल सेटिंग टाइम टेस्ट करते हैं तो उसमें शेप ऑफ the needle क्या होता है? वो स्क्वायर होता है। उसका साइज क्या होता है? एक एम एम इंटू एक एम एम होता है। अगर आप फाइनल सेटिंग टाइम टेस्ट करते हैं तो शेप ऑफ the needle क्या होता है? सर्कुलर होता है। उसका साइज क्या होता है? उसका डायमीटर 5 mm होता है। ये सब सवाल आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, राइट है। चलिए बहुत अच्छे।
तो इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम टेस्ट किया जाता है। इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम टेस्ट में एक सवाल यह भी पूछा जाता है कि आप मुझे यह भी बताएं कि इसके अंदर कितना पानी मिलाया जाता है टेस्ट परफॉर्म करने के लिए। तो आप इनिशियल सेटिंग टाइम और फाइनल सेटिंग टाइम टेस्ट के लिए जो मॉइस्चर कंटेंट सीमेंट में मिलाते हैं that is 0.85 times of P water. कितना? 0.85 टाइम्स ऑफ पी। बहुत अच्छे। Which of the following is not a bond in brick masonry? Brick masonry के अंदर कौन सा इसमें से ऐसा है जो बॉन्ड नहीं है? Grated bond, headed bond, header bond, stretcher bond या फ्लेमिश बॉन्ड। तो मैंने आपको ब्रिक मैसनरी के लेक्चर के अंदर कई सारी बॉन्डिंग पढ़ाई थी, जिसमें से कि एक इंग्लिश बॉन्डिंग थी, एक फ्लेमिश बॉन्डिंग, एक स्ट्रेचर बॉन्डिंग, एक हेडर बॉन्डिंग, एक रैकिंग बॉन्डिंग, जिसमें कि दो टाइप की बॉन्डिंग थी, एक डायगोनल बॉन्डिंग, एक हेरिंग बोन बॉन्डिंग, एक जिगजैग बॉन्डिंग और एक डच बॉन्डिंग, ठीक है ना। अब इसमें एक जो ऑप्शन नहीं मिला है वो है ग्रेटेड बॉन्डिंग। तो यहां पर गलत आंसर क्या है? ग्रेटेड बॉन्डिंग है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। अगला question, which of the following is not a building finish? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि बिल्डिंग फिनिश नहीं है, ठीक है ना। तो बिल्डिंग फिनिश इसमें से कौन सा नहीं है? पेंटिंग नहीं है, वार्निशिंग नहीं है, पॉइंटिंग नहीं है या वेल्डिंग नहीं है। देखो मैं अगर इस दीवार पर पेंट करता हूं तो बेसिकली फिनिश अपीयरेंस बढ़ा रहा हूं। वार्निशिंग किस पे की जाती है? बेसिकली लकड़ी पर की जाती है, तो लकड़ी की अपीयरेंस बढ़ाने के लिए। पॉइंटिंग किस पे की जाती है? ब्रिक मैसनरी वर्क में की जाती है कि भाई दो ईंटें अगर मैंने बनाई हैं तो उसके बीच में सीमेंट की जो यहां पर फिलिंग करी है वो बहुत अच्छे से होनी चाहिए, इसको कहा जाता है पॉइंटिंग वर्क, ठीक है ना। लेकिन वेल्डिंग जो है दो मेटल्स को जोड़ने के काम आती है, ठीक है ना, it is not a finishing work. तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा? वेल्डिंग बन जाएगा। बहुत अच्छे जय साहब। अगला है which of the following is not an objective of seasoning of timber. इनमें से कौन सा ऐसा है जो सीजनिंग टिम्बर की जो सीजनिंग आप करते हैं उसका ऑब्जेक्टिव नहीं है, नहीं है, नहीं है। सीरियल में तीन बार बोलते हैं ना। Reduction of natural defects in timber, reduction of weight, increase in strength and durability, reduction in shrinkage and warping. तो देखिए सीजनिंग से हमें यह फायदा हुआ था कि भाई एक तो उसमें नेचुरल डिफेक्ट्स जो हो सकते थे आप उसको बहुत हद तक थोड़ा बहुत रिड्यूस कर सकते हैं, लेकिन रिडक्शन इन वेट का फायदा हो रहा था, स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी बढ़ रही थी, श्रिंकेज और वार्पिंग में रिडक्शन हो रहा था, लेकिन नेचुरल डिफेक्ट जो थे उनमें हल्का फुल्का फर्क आ सकता है, लेकिन वो मेजर ऑब्जेक्टिव नहीं था। यानी कि यहां पर जो एक गलत नॉट एन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है? एक है, मतलब आपका ए आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। हालांकि मैंने सारे ऑब्जेक्टिव यहां लिख भी दिए हैं, इसके साथ साथ कुछ बता भी देता हूं, जैसे कि पेंट करना आसान हो जाएगा, गीली लकड़ी को जलाना मुश्किल होता है तो सूखी लकड़ी को जला सकते हैं, तो यानी कि फ्यूल की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं हाथ वाथ सेकने के, ठीक है ना। उसके अलावा वर्केबिलिटी बढ़ जाती है, उसको जो शेप एंड साइज आप देना चाहते हैं दे सकते हैं, ठीक है ना। और अब फंगस भी उसको आसानी से खराब नहीं कर सकती, इजीली लकड़ी डिके नहीं होती, ये सारे फायदे देखने को मिलते हैं। चलिए, which of the following is not a method of artificial seasoning? इनमें से कौन सा ऐसा है जो कि आर्टिफिशियल सीजनिंग का मेथड नहीं है? Electrical seasoning, Brush seasoning, kiln seasoning या केमिकल सीजनिंग। तो ध्यान देने की बात यह है कि सीजनिंग करने के भी दो मेथड होते हैं, एक नेचुरल मेथड होता है, एक आर्टिफिशियल मेथड। नेचुरल मेथड यह है कि धूप में रखकर सुखा दो लकड़ी को। अब आर्टिफिशियल मेथड में कुछ मेथड है, जैसे कि वाटर सीजनिंग है कि पानी में डालकर भाई आपने उसको रखा और फिर उसको धूप में सुखाया, या दूसरा मेथड है आपका बॉइलिंग मेथड, तीसरा है आपका क्लिन सीजनिंग मेथड, फिर है केमिकल मेथड, फिर है इलेक्ट्रिकल मेथड। इसमें सबसे बेस्ट मेथड कौन सा होता है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो इलेक्ट्रिकल सीजनिंग होता है, क्लिन सीजनिंग होता है, केमिकल होता है, ब्रश सीजनिंग नहीं होता। हालांकि इसमें सबसे बेस्ट मेथड अगर सीजनिंग के ऑफ वुड के लिए जो माना जाता है that is kiln seasoning method, और इसीलिए मैंने उसको हाईलाइट भी किया है। बहुत अच्छे जय साहब। चलिए, the density of aluminium compared to steel is, ठीक है ना, स्टील के कंपैरिजन में एल्यूमिनियम का जो डेंसिटी है वो कितना होता है? आधा होता है, उसका एक तिहाई होता है, एक चौथाई होता है, या फिर डबल होता है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो है अगर आप स्टील की देखेंगे तो लगभग लगभग 7.85 होती है, लेकिन वहीं पे जो एल्यूमिनियम की होती है that is 2.8। तो अगर आप देखेंगे, अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी आप देखेंगे 7.85 और ये 2.8, तो लगभग लगभग एक तिहाई के आसपास बैठेगी, ठीक है ना। अगर स्पेसिफिक ग्रेविटी एक तिहाई के आसपास है तो डेंसिटी को ही वो रिप्रेजेंट करता है, और आप कह सकते हैं कि डेंसिटी भी क्या होगी, लगभग लगभग एक तिहाई होगी, यानी कि वन थर्ड, लगभग लगभग कितनी होगी, वन थर्ड होगी गाइस, ठीक है ना। तो आंसर क्या बन जाएगा, बी, या फिर आप सेकंड कह सकते हैं। बहुत अच्छे। तो एल्यूमिनियम बाय स्टील कह रहा है वो, स्टील बाय एल्यूमिनियम मत कर देना, ठीक है ना, तीन गुना आ जाएगी, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे जय साहब। Which of the following is not a type of crane. अब देखिए इस तरह के सवाल भी आपको, आपने जो इन्होंने पहले पेपर दिया होगा कई बार अलग अलग पेपर अगर जेई के या कहीं ओई एई के पेपर देने गए होंगे तो उसमें आपने नोटिस किया होगा कि ऐसा अटपटा सवाल भी आ जाता है कि बता दो इनमें से कौन सा क्रेन नहीं है। तो चलो मैं सारी क्रेन बता देता हूं, कौन सी नहीं है तुम बता देना, ठीक है, ठीक है जी। देखिए क्रेन जो है बेसिकली हम मटेरियल उठाने और रखने के लिए इस्तेमाल करते हैं। आपने क्रेन को देखा भी है, जिसमें कि एक स्टील इंजीनियरिंग में भी आपको पढ़ाई जाती है गैंट्री क्रेन्स, ठीक है ना। इसके अलावा एक हैमर हेडेड क्रेन होती है, एक सेल्फ इरेक्टिंग क्रेन होती है, एक ब्रिज क्रेन होती है, एक मोनोरेल क्रेन होती है, एक जिब क्रेन होती है, एक वर्क स्टेशन क्रेन होती है, एक विलर्स क्रेन होती है, एक डायरेक्ट क्रेन होती है। अब इसमें से आपको बताना है कि कौन सी इनमें से क्रेन नहीं है, ठीक है। तो Johnson is not a crane. Johnson क्या होता है, बेबी पाउडर होता है। क्या होता है जॉनसन, बेबी पाउडर, ठीक है ना। तो आने वाले चुन्नू मुन्नू के, के लिए खरीदना आप, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। कह रहे जय साहब कह रहे हैं यार अब नौकरी मिलेगी तो क्या होगा, ठीक है ना, हो सकता है जॉनसन होगा, ठीक है। <laughs> चलिए तो आगे बढ़ते हैं भाई। Paving bricks are prepared from bricks containing high percentage of, ठीक है ना, आयरन, Lime, alumina, silica. तो ध्यान देने की बात यह कि पेविंग ब्रिक्स, पेविंग ब्रिक्स कौन सी ब्रिक्स होती हैं जो कि बेसिकली स्ट्रीट्स में इस्तेमाल की जाती हैं। आप मॉल्स में, स्ट्रीट्स में बाहर जाते होंगे तो जो लाल लाल रंग की बिछी हुई ईंटें आपको नजर आती हैं, these are paving bricks. Paving bricks में बेसिकली हम इसके ऊपर चलते हैं या ट्रैफिक मूव करता है तो रेजिस्टेंस टू एब्रेशन ज्यादा चाहिए होता है, जिसकी वजह से हम इनके अंदर आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस को ज्यादा रखते हैं, जो कि रेजिस्टेंस टू एब्रेशन ज्यादा प्रोवाइड करती हैं। इससे दो सवाल और पूछे जा सकते हैं कि पेविंग ब्रिक्स की मिनिमम स्ट्रेंथ कितनी होती है, तो minimum strength is 40 newton per mm square. एक कॉमन ब्रिक की कम से कम साढ़े तीन होती है, एक फर्स्ट क्लास ब्रिक की कम से कम साढ़े दस होती है, लेकिन एक पेविंग ब्रिक की कम से कम 40 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर होती है। और इसका जो वाटर एब्जॉर्प्शन परसेंटेज होता है that is not greater than 5%। इसमें 5% से ज्यादा पानी एब्जॉर्ब करना अलाउ नहीं होता। एक अच्छी ब्रिक के लिए 20% से ज्यादा नहीं होता, लेकिन इस पर्टिकुलर ब्रिक के लिए 5% लिमिटेशन है। राइट है सौरभ जी, बहुत अच्छे। Dash is available in dry powder form. एक कुछ है जो ड्राई पाउडर फॉर्म के फॉर्म में, जैसे कि जॉनसन बेबी पाउडर तुम लाओगे वही चुन्नू मुन्नू के लिए, वैसा वैसा ही मिल रहा है। कंसिस्ट ऑफ व्हाइट सीमेंट, देखो सफेद रंग का भी है, पिगमेंट है उसके साथ, एक्सेलरेटर भी है, और कुछ एडिटिव्स अगर आप उसमें मिला देते हैं, ठीक है ना, और एक पेंट को, सरफेस को पेंट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि कोरुगेटेड आयरन शीट को, ठीक है ना, तो इसे क्या कहते हैं, aluminium paint, cellulose paint, anti corrosive paint या फिर सीमेंट पेंट। देखिए एल्यूमिनियम पेंट बेसिकली वहां पे किया जाता है जहां पर जैसे फैक्ट्रीज होती हैं उसमें बहुत ज्यादा अंधेरा होता है जहां पर, तो मशीन्स में कर देते हैं क्योंकि अंधेरे में भी वो चमक चमक देता है एल्यूमिनियम पेंट, ठीक है ना, तो इसकी रिफ्लेक्टिव इंडेक्स या रिफ्लेक्टिव प्रॉपर्टी बहुत अच्छी होती है। सेल्यूलोज पेंट बेसिकली जो आपकी कार में, प्लेन में, बाइक में जो पेंट होता है उसको सेल्यूलोज पेंट कहा जाता है, या हाईली ग्लॉसी पेंट होता है, इसलिए बाइक इतनी चमकती है, ठीक है ना, और ये स्मोक से, एसिड से जल्दी खराब नहीं होता है। एंटी कोरोसिव पेंट जो होता है हम रेलवे ब्रिजेस वगैरह यानी कि आयरन सरफेसेस पे करते हैं क्योंकि उसमें कोरोजन से बचाना होता है। Cement paint basically iron corrugated sheets वगैरह पे किया जाता है क्योंकि uh, जो सीमेंट पेंट है बेसिकली इसको एक लेप की तरह इस्तेमाल किया जाता है कि सिर्फ ये एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह काम करता है, ठीक है ना, थोड़ा सस्ता पड़ता है और ठीक ठाक अपीयरेंस भी दे देता है, ठीक है। तो यहां पर बेस्ट सूटेबल आंसर क्या हो जाएगा आपका, सीमेंट पेंट हो जाएगा, ठीक है ना, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। अगला देख लेते हैं, which of the following type of cement has the following advantage. अब आपको यहां पर चार सीमेंट दिए गए हैं और आपको बताना है इनमें से वो कौन सा सीमेंट है जिसमें तीन एडवांटेज मिलती हैं, ठीक है जय साहब ध्यान देना है क्योंकि जो डर गया सो मर गया, ठीक है ना, हर किसी में इतना दम नहीं कि वो पेपर निकाल ले। अब आपके अंदर है या नहीं, मैं मेरे एक टीचर हैं जो मुझसे हमेशा एक बात कहते थे कि जीवन में हमें वो नहीं मिलता जो हमें चाहिए, जीवन में हमें सिर्फ वही मिलता है जो हमें चाहिए ही चाहिए, और आपको सिलेक्शन चाहिए या चाहिए ही चाहिए, आप लिखकर मुझे बता सकते हैं, ठीक है। चलिए, चाहिए कि चाहिए ही चाहिए, ठीक है ना, चाहिए ही चाहिए तो भाई साहब बैठना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा।
ठीक है ना जय साहब। तो टाइप ऑफ सीमेंट की बात करते हैं, it generates reduced heat of hydration. हाँ अच्छा, तो वो है Portland slag cement, super sulphated cement, Portland pozzolana cement. Rapid hardening cement तो हीट ज्यादा प्रोड्यूस करता है। Reduction in permeability of PPC offers many other all around advantages, ठीक है। रिडक्शन इन परमेबिलिटी जो है आपको स्लैग सीमेंट में भी मिल जाएगी, सुपर सल्फेटेड सीमेंट में मिल जाएगी और पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट में भी मिल जाएगी, ठीक है ना। It consumes calcium hydroxide, calcium hydroxide यानी कि CaOH का होल ट्वाइस। तो ये सिर्फ हो सकता है किस केस में, जब उसके अंदर सिलिकॉन डाइऑक्साइड को अलग से मिलाया जाए और मिलाकर कैल्शियम सिलिका हाइड्रेट बन जाए, और ये सिर्फ हो सकता है पोजोलाना की मदद से, और ये पोजोलानिक सीमेंट के अंदर मिलेगा, इसलिए तीनों स्टेटमेंट जो है सिर्फ एक के लिए वैलिड है, and that is Portland pozzolana cement JE साहब। तो आंसर क्या बन जाएगा, डी, डी बन जाएगा। चलिए बहुत अच्छे। इन विच स्टोन मैसनरी, एक स्टोन, एक पत्थर की दीवार बना रहे हैं आप, the face joint should not exceed 20 mm। जो उसके फेस पे पत्थरों के बीच में जो जॉइंट बन रहे हैं उनकी थिकनेस 20 mm यानी कि 2 सेंटीमीटर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। And the percentage of chips use is not to exceed 15% of the quantity of stone. कि आपने बड़ी सी दीवार बनाई है ये, और इसके अंदर कहीं कहीं पे छोटे छोटे गैप जो रह जाते हैं उसमें छोटे छोटे स्टोन चिप्स भर दिए जाते हैं और उसके साथ मोटार भरा जाता है, तो वो भी 15% से ज्यादा इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं। तो ऐसे स्टोन मैसनरी वर्क को क्या कहा जाता है? Coursed rubble masonry of the second sort, ashlar stone masonry, coursed rubble masonry of the first sort, या फिर रैंडम। अब देखिए मैं समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए हमेशा आपने पहले तो उसने ये कहा है कि स्टोन मैसनरी वर्क है और उसमें थिकनेस ऑफ जॉइंट इतनी ज्यादा है 20 mm, अगर ये 3 mm 6 mm के आसपास होती तो ये एशलर मैसनरी हो सकता था। पहले तो यही कट गया, तो बी तो हो ही नहीं सकता, जिन्होंने बी आंसर दिया खत्म है उनका केस यहां पर, ठीक है ना। अब ये रूबल मैसनरी हो सकता है, तो रूबल तो ये भी है, रूबल तो ये भी है, रूबल तो ये भी है। एशलर और रूबल में ये अंतर होता है कि एशलर में आप पत्थर जो है आ, किसी भी शेप एंड साइज का इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है ना, लेकिन एशलर के अंदर आप उसको एक बढ़िया सा शेप एंड साइज ईंट की तरह देते हैं, ठीक है ना। उसके बाद अब आ जाता है कि ये coarse rubble masonry second sort का है या फर्स्ट सॉर्ट का है या रैंडम है। तो सबसे पहली बात तो उसने ये कह दिया है कि फेस जॉइंट जो है वो 20 mm से एक्सीड नहीं कर रहे हैं, और रैंडम के अंदर ये थिकनेस जो है 25 mm तक चली जाती है, तो ये भी खत्म हो गया। अब बचता है सिर्फ सेकंड सॉर्ट और फर्स्ट सॉर्ट, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा जो कोर्स रूबल मैसनरी है ये दो हो सकते हैं, जिसमें कि थिकनेस ऑफ जॉइंट 10 mm तक जाती है वो फर्स्ट सॉर्ट का हुआ, और जिसमें 20 mm तक चली जाती है वो सेकंड सॉर्ट का। तो अब आप आंसर बताएंगे कि ये एक रैंडम रूबल मैसनरी है, लेकिन ठीक है ना कौन से सॉर्ट का है, सेकंड सॉर्ट का है, यस और नो। तो एक हम बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन पर भी आने वाले समय में क्लास करेंगे, तो जो मेरा अचीवर्स बैच है उसके अंदर building materials, concrete technology, building construction को मैं पूरा डेप्थ में कवर कर रहा हूं, ठीक है ना, और जानदार, क्योंकि एग्जाम में एक भी सवाल आपका मिस नहीं होना चाहिए।
बढ़िया, बहुत अच्छे। Which among the following defect in timbers is caused during the process of converting the timber to commercial form? अच्छा, कमर्शियल फॉर्म में बदलना है, जैसे कि उसका या तो आपको क्या बनाना है, बैटन बनाना है, या आपको उसका स्कैंटल बनाना है, या फिर आपको उसका लेमन बोर्ड बनाना है, बैटन बोर्ड बनाना है, पार्टिकल बोर्ड बनाना है, प्लाईवुड बनाना है, इनमें से कुछ भी अगर आपको करना है जेई साहब, ठीक है ना, तो इसमें से ये डिफेक्ट नहीं होना चाहिए, इसमें वेन डिफेक्ट, ठीक है ना, क्योंकि ये कन्वर्जन के समय बातचीत चल रही है। कन्वर्जन के समय बेसिकली इसमें चार हो सकते हैं, और वो चार जो डिफेक्ट हो सकते हैं, एक है टॉन ग्रेन डिफेक्ट, अगर उसके ऊपर टूल गिर जाए, डायगोनल ग्रेन डिफेक्ट, अगर तो आपके और मेरे जैसा अनाड़ी उसको घिसने की कोशिश करे, टेढ़ा मेढ़ा आरी को चलाएगा, ठीक है ना। अगर मैं ज्यादा बहुत ज्यादा पॉइंटेड टूल ले आऊंगा तो वहां पे एक डिफेक्ट हो सकता है आपका चिप मार्क डिफेक्ट, और अगर मैं उसका शेप सही से कन्वर्ट नहीं करता हूं तो उससे कहलाऊंगा when defect. Yes और नो गाइस? तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, वेन डिफेक्ट हो जाएगा। बहुत अच्छे, देखिए इसका शेप यहां से कैसा रह गया, लकड़ी का जैसे गोल गोल होता है पहले से, हम तो उसको घिसकर क्या कर देते हैं, सीधा कर देते हैं ना। यस और नो? चलिए बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। A K Patel, which of the following type of cement is produced by adding sulfo, sulfo होगा S U L P H O, sulfo aluminate and a stabilizing agent to ordinary cement. Such cement is used for the construction of water retaining structures. Expanding cement, colored cement, pozzolana, pozzolana लिखा हुआ, पोजोलाना, पोजोलाना सीमेंट या फिर व्हाइट सीमेंट। तो देखो ध्यान देने की बात यह है कि सल्फो एल्यूमिनेट आपने ऐड किया एक ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के अंदर, और ये सल्फो एल्यूमिनेट क्या करता है, ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट जनरली क्या करता है, जब पानी के साथ रिएक्ट करता है, इसमें हाइड्रेशन होता है, हाइड्रेशन के बाद ये हल्का सा श्रिंक करता है। लेकिन अगर इसमें सल्फो अमीनो एल्यूमिनेट मिला दिया जाता है तो बेसिकली ये इसकी श्रिंकेज को काउंट्रैक्ट कर कर इसके में एक्सपेंशन लाता है, और जिससे कि एक नया सीमेंट बनता है, एक स्पेशल टाइप का सीमेंट बनता है जिसे हम कहते हैं एक्सपेंडिंग सीमेंट। क्या कहते हैं? एक्सपेंडिंग सीमेंट कहते हैं। पोजोलाना, सल्फो एल्यूमिनेट कब से ये पोजोलानिक मटेरियल हो गया भाई, हैं कुछ भी। चलिए ठीक है, तो और इसका इस्तेमाल कहां किया जाता है, मैंने अभी बताया था रिसेंट में, ठीक है ना, सीमेंट के लेक्चर में अभी रिसेंटली बताया है कि एक्सपेंडिंग सीमेंट जो है बेसिकली ग्राउटिंग के पर्पस से इस्तेमाल किया जाता है। किसके पर्पस से, सभी लोग लिखकर बताएंगे, ग्राउटिंग के पर्पस से इस्तेमाल किया जाता है जय साहब। चलिए बहुत अच्छे, अगला क्वेश्चन है इसमें, अरे यार क्वेश्चन की जगह तो ये रही गई है, चलो ठीक है मैं बता दे, बताऊं क्या, चलो ठीक है मैं ऐसे ही बता देता हूं, ठीक है ना, ये क्वेश्चन चलो इसको छोड़ो है, खत्म करो।
इस क्वेश्चन को, हाँ यहाँ पे आ जाते हैं। तो भाई आंसर तो आपको दिख ही गया, लेकिन फिर भी समझा देते हैं। देखिए which of the following cement is recommended mostly in, ठीक है ना। तो देखिए concrete to be use in marine condition, marine condition में आप सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सुपर सल्फेटेड सीमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है ना। आप ठीक है, concrete to be use in construction of sewage treatment work, आप सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट इस्तेमाल कर सकते हैं, सुपर सल्फेटेड, क्योंकि भाई मरीन कंस्ट्रक्शन में और सीवेज ट्रीटमेंट में दोनों में सल्फेट्स की प्रेजेंस होती है और ये दोनों ही सल्फेट से रेजिस्टेंस प्रोवाइड करने का काम करते हैं। Concrete use for fabrication of pipes which are likely to be buried in marshy region, marshy region में इस्तेमाल कर रहे हैं तो मार्शी रीजन में भी क्या केमिकल और क्लोराइड्स की प्रेजेंस हो सकती है, जिसकी वजह से आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो अब यहां पर बन जाता है कि भाई किसका इस्तेमाल करें, सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट का इस्तेमाल करें जो आंसर में दिया है, या फिर सुपर सल्फेटेड सीमेंट का इस्तेमाल करें। तो मैं आपको बता दूं यहां पर हालांकि आंसर भले ही बी दिया है, जो कि एक गलत आंसर है, क्योंकि इसमें answer B and C both है, दोनों ही इसके आंसर हो सकते हैं, बी भी हो सकता है और सी भी हो सकता है, दोनों इसके सही आंसर हैं, ठीक है ना। तो इसमें फ्रेमिंग जब अब जब भी, भी आपके साथ एग्जाम में ऐसा कोई इंस्टेंस होगा जिसमें कि दोनों आंसर होंगे, या तो वो जिन्होंने भी अटेम्प्ट किया होगा सबको एक एक मार्क्स दे देंगे या क्वेश्चन को ही हटा देंगे, ठीक है ना, दो ही केस हो सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। और अगर मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, जब सुपर सल्फेटेड सीमेंट की बात हुई है तो एक सुपर सल्फेटेड सीमेंट की फाइननेस कितनी होती है, आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जाता है और पिछले साल भी पूछा गया है एक एग्जाम में कि मेरे को सुपर सल्फेटेड सीमेंट की जेई साहब फाइननेस बतानी है, and that value will be, yes everyone, 400। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, 400 मीटर स्क्वायर पर केजी जेई साहब, बहुत शानदार मेहनत कर रहे हैं आप लोग भाई। Which of the following is not used as raw material in manufacturing of glass? अभी मैंने ग्लास पढ़ाया था आपको, ठीक है ना। तो ग्लास की मैन्युफैक्चरिंग में इनमें से कौन सा ऐसा मटेरियल है जो कि उसके इंग्रेडिएंट की तरह इस्तेमाल नहीं होता? तो हमने बेसिकली तीन इंग्रेडिएंट्स की बात करी थी। एक था आ, आपका सिलिका यानी कि सैंड, दूसरा था लाइम, तीसरा था सोडा। हमने वुड की बात नहीं करी थी, ठीक है ना। तो हमारे पास तीन इंग्रेडिएंट थे, एक सैंड, एक लाइम और एक आपका सोडा, या फिर सोडा के अलावा आप पोटैश का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट था जिसका आपको ध्यान रखना था, ठीक है ना, वो था आपका लाइम, क्योंकि लाइम से आपसे सवाल इंजीनियरिंग सर्विसेज में पिछले साल पूछा गया है, जिसकी वजह से पॉसिबिलिटी है कि इस साल SSC je में पूछा जाए कि लाइम आपके सीमेंट को क्या दे, आपके ग्लास को क्या देता है, फ्लूइडिटी की प्रॉपर्टी देता है। उस फ्लूइडिटी की प्रॉपर्टी की वजह से ग्लास के अंदर कई सारी प्रॉपर्टीज आ जाती हैं, जैसे कि वो ग्लास को ब्लोएबल बनाता है, उसकी ड्राइंग कर सकते हैं आप, उसकी रोलिंग कर सकते हैं आप, उसकी प्रेसिंग कर सकते हैं आप, उसकी स्पिनिंग कर सकते हैं, और ये सारी properties blowing, drawing, rolling, pressing, spinning की सारी properties it is due to आपका लाइम इन ग्लास, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया।
What should be the time limit within which of the cement mortar has to be consumed from instant of adding of water to the mix? कि भाई आपने जैसे ही सीमेंट के अंदर पानी मिलाया, सीमेंट में पानी मिलाने के बाद कितने समय के अंदर कम से कम आपको क्या कर लेना चाहिए, उस सीमेंट को इस्तेमाल करके प्लेस कर देना चाहिए अपनी जगह पर। 10 मिनट के अंदर, 60 मिनट के अंदर, 30 मिनट के अंदर या 20 मिनट के अंदर। तो ध्यान देने की बात यह है कि एक सीमेंट आपको अगर मेंशन नहीं किया गया तो आप स्टैंडर्डली मान के चलेंगे कि वो एक ओपीसी सीमेंट की बात कर रहा है, और एक ओपीसी सीमेंट की बात कर रहा है तो उसका जो इनिशियल सेटिंग टाइम है वही एक ऐसा टाइम होता है जो कि पानी मिलाने के बाद मिक्सिंग, ट्रांसपोर्टेशन और साथ के साथ प्लेसिंग के लिए मिलता है आपको। ठीक है, तो 30 मिनट के अंदर आपको ये पूरा टास्क परफॉर्म करना होता है। इसके अलावा आपसे एक सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि मुझे ये बताइए कि एक हाई एल्यूमिना सीमेंट के लिए इनिशियल सेटिंग टाइम कितना होता है। तो एक हाई एल्यूमिना सीमेंट एक ऐसा सीमेंट है जिसके लिए इनिशियल सेटिंग टाइम साढ़े तीन घंटे होता है और फाइनल सेटिंग टाइम पांच घंटे होता है। इसके साथ साथ एक सवाल आपसे और पूछा जा सकता है कि मुझे लो हीट सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम बता दीजिए। तो एक लो हीट सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम 60 मिनट होता है, जो कि एक ओपीसी सीमेंट का 30 मिनट होता है। एक लो हीट सीमेंट का कितना होता है जय साहब? 60 मिनट होता है, लेकिन फाइनल सेटिंग टाइम सेम होता है, that is 10 hours. कितना होता है जी? 10 आवर्स। तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा? फिलहाल के लिए क्वेश्चन के हिसाब से तो 30 है, क्योंकि वो जनरल सीमेंट के लिए पूछ रहा है। ठीक है, चलिए, which of the following statement is incorrect with respect to fineness modulus of the aggregate? तो fineness modulus of the aggregate के रिस्पेक्ट में आपसे एक स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है। ठीक है ना। Higher fineness modulus aggregate result in harsh concrete mixes. तो बिल्कुल देखिए, ध्यान देने की बात यह है कि सबसे पहले तो फाइननेस मॉडुलस एक ऐसा पैरामीटर है, क्योंकि अगर मैं आपको एक कमरा भर के एग्रीगेट दे दूं और आपसे पूछूं कि मुझे बताइए जितने एग्रीगेट इस कमरे के अंदर भरे हुए हैं उनका साइज क्या है, तो आपके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता यह है कि आप हर एक एग्रीगेट को लेकर बैठ जाएं, उसका स्केल से नापें और एक साल बाद मेरे पास वापस आएं कि सर जी ये है हर एक एग्रीगेट का साइज, जो कि आपके लिए एक इंपॉसिबल टास्क है। लेकिन उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, एक इजी सा काम कर सकते हैं, that is we can calculate the fineness modulus, यानी कि एक एवरेज साइज पता कर सकते हैं, एक मीन साइज पता कर सकते हैं। लेकिन अगर मैं उसका अब मीन साइज, अगर उसका फाइननेस मॉडुलस ज्यादा निकल के आता है तो ये बताता है कि यहां पर एवरेज साइज क्या है, ज्यादा है। और अगर एवरेज साइज ज्यादा है तो यानी कि एग्रीगेट का साइज बड़ा है, एग्रीगेट का साइज बड़ा है तो उसके बीच में जो वॉइड होंगे वो भी बड़े होंगे, यानी कि जो पेस्ट बनेगा वो वॉइड में ज्यादा बैठ जाएगा और लुब्रिकेशन इफेक्ट कम आएगा, जिसकी वजह से जो मिक्स होगा वो कम वर्केबल होगा, कम वर्केबल होगा तो हार्श मिक्स बनेगा, यानी कि ट्रू है जी। It gives some idea about the mean size, भाई फाइननेस मॉडुलस तो मीन साइज का ही आइडिया देता था, ट्रू है जी, अभी अभी बातचीत करी हमने, ठीक है ना। Lower fineness modulus results in uneconomical concrete mix, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अगर फाइननेस मॉडुलस बहुत कम है यानी कि पार्टिकल का साइज बहुत छोटा है, पार्टिकल का साइज बहुत छोटा होने की वजह से उसका सरफेस एरिया बहुत बढ़ जाएगा, सरफेस एरिया बढ़ जाने की वजह से आपको सीमेंट पेस्ट लुब्रिकेशन के लिए ज्यादा चाहिए होगा, ज्यादा पेस्ट चाहिए होगा तो ज्यादा पैसा भी लगेगा बनाने में, ज्यादा पैसा लगेगा तो अनइकोनॉमिकल हो जाएगा ना भाई। तो भाई ट्रू है जी। कहता है fineness modulus varies between 2 to 3.5 for coarse aggregate. गलत स्टेटमेंट है, फॉल्स है जी। अब आप कहेंगे कि भाई इनकरेक्ट वाला पूछा था तो आंसर तो डी बन जाएगा, लेकिन भाई 2 टू 3.5 नहीं होता तो क्या होता है? तो जेई साहब मैं इसकी टेबल आपको दे देता हूं। एक कोर्स एग्रीगेट के लिए फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू 6 से 8.5 के बीच में होती है। लिखकर बताएंगे कितना होती है? 6 से 8.5 के बीच में होती है। और एक फाइन एग्रीगेट के लिए फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू 2 से 3.5 के बीच में होती है। ध्यान देने की बात यह है कि आपसे कई बार जो सवाल है वो फाइन सैंड के लिए मॉडुलस की पूछी जाती है तो वो होती है 2.2 से 2.6, मीडियम सैंड के लिए 2.6 से 2.9, कोर्स सैंड के लिए 2.6 से सॉरी थ्री 2.9 से 3.2। और अगर आपसे एवरेज पूछा जाता है fineness modulus of coarse aggregate and fine aggregate तो आप ये भी कह सकते हैं 4.5 से 7 के बीच में। तो जिस भी तरीके से आपसे सवाल पूछा जा सकता है, हर तरीके को मैंने इस क्वेश्चंस के महाकुंभ के अंदर कोशिश की है कि आपको कवर किया जाए, आप बेहतरीन से बेहतरीन आंसर करके आए। इंजीनियरिंग सर्विसेज, जेई, एई, नए डिजाइन क्वेश्चन, सारे क्वेश्चंस मैंने इसमें डालने की कोशिश की है ताकि आज के सेशन और कल के सेशन से आप बीएमसी को एग्जाम में बखूबी से परफॉर्म कर पाए। चलिए बहुत अच्छे। What should be the water absorption of first class brick when compared to its dry weight when immersed in cold water for 24 hours? अगर आप एक ईंट को ले लेते हैं और ठंडे पानी में 24 घंटे के लिए डाल देते हैं तो एक ईंट को आप फर्स्ट क्लास ब्रिक कह सकते हैं। कब? जब उसके अंदर वाटर एब्जॉर्प्शन 5 से 10% का ही हो, या फिर 25 से 30% का हो, या फिर उसके अंदर 15 से 25% का हो, या फिर 12 से 15% का हो। तो ध्यान देने की बात यह है कि भाई फर्स्ट क्लास ब्रिक के लिए जो वाटर एब्जॉर्प्शन की लिमिट थी that was 20% और 20% से ज्यादा नहीं हो सकता। अगर 20% से ज्यादा नहीं हो सकता तो ये भी नहीं आ सकता आंसर, ये भी, क्योंकि ये 20 की लिमिट को पार कर रहा है और बहुत सारे बच्चे इसमें आंसर सी कर रहे हैं। इसमें 5 से 10% काफी छोटी वैल्यू है जो कि एक रेंज यहां पे जो हम कवर कर सकते हैं best appropriate that can be 12 to 15%, इस हिसाब से तो आंसर कैन बी डी, ठीक है ना, डी आपका एक परफेक्ट आंसर होगा। इसके साथ साथ याद रखेंगे इसी क्वेश्चन को एक दूसरी तरीके से भी पूछा जा सकता है कि मुझे बताइए अगर ब्रिक का क्लास अप टू 12.5 है तो वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट क्या होती है? 20% होती है। अगर ब्रिक का क्लास 12.5 से ज्यादा है तो वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट क्या होती है? तो ग्रेटर देन 12.5 क्लास के लिए 15% होती है। तो जिस भी तरीके से सवाल पूछा जाएगा आप जवाब देने में सक्षम हैं, लेकिन कोशिश करना है कि पूरे सेशन को अटेंड करना है और हर एक सवाल का जवाब सीखना है और एग्जाम में जाना है, क्योंकि आपको नहीं पता कि जहां आपने छोड़ा और वहीं सवाल आ गया गेम खत्म, ठीक है ना। और इसीलिए मैं चार बजे एक, अ, टेस्टबुक की एप्लीकेशन में एक फ्री रैंक इंप्रूवमेंट क्लास भी शुरू कर रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे देखो आप एक दूसरे का आंसर कॉपी कर लेते हो, लेकिन एप्लीकेशन में आप एक दूसरे का आंसर कॉपी नहीं कर पाएंगे, और नहीं कर पाएंगे तो इसका मतलब यह है कि आप अपनी रैंक जज कर पाएंगे क्लास के बाद, ठीक है ना। और अपनी रैंक जज करना है तो भाई क्लास तो करनी पड़ेगी। पहली चीज ये फ्री क्लास है, बस आपको टेस्टबुक की एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, उसमें चार बजे अपना एजे एग्जाम में अपनी क्लास करनी है, सिंपल, ठीक है। Density of brick in gram per centimetre cube, एक ब्रिक की जो डेंसिटी होती है नॉर्मल ब्रिक की, ठीक है, तो एक नॉर्मल ब्रिक की जो डेंसिटी होती है that is आपकी 1800 से 2000 केजी पर मीटर क्यूब, यानी कि 1.8 से 2 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है ना। तो यहां पर जो बेस्ट सूटेबल ऑप्शन बन सकता है that can be, uh, 1.8 से 2.5, ठीक है ना। अच्छा, एक हैवी ड्यूटी ब्रिक की जो डेंसिटी होती है that is greater than 2.5 gram per centimetre cube, heavy duty brick की। नॉर्मल ब्रिक की तो दो, दो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब तक, ठीक है ना। बहुत अच्छे। Which of the following durability test on stone is prescribed by the Bureau of Indian Standard? इनमें से कौन सा ऐसा ड्यूरेबिलिटी टेस्ट है? क्योंकि मैं बताना चाहूंगा ये चारों ही ड्यूरेबिलिटी टेस्ट हैं और पत्थर पर परफॉर्म किए जाते हैं। आज ही के सेशन में भी मैंने बताया है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से चारों में से कौन सा ऐसा टेस्ट है जो Bureau of Indian Standard recommend करता है, ठीक है ना। तो भाई इसमें से एकमात्र टेस्ट जो इंडियन स्टैंडर्ड रिकमेंड करता है that is crystallisation test. इसमें Schmidt test, Bragg test, acid test भी परफॉर्म किए जाते हैं, लेकिन इंडियन स्टैंडर्ड कहता है कि ये वाला तो करना ही करना है, ठीक है ना, ये वाला तो करना ही करना है, ठीक है भाई। अच्छा, स्मिथ टेस्ट आपको सॉल्युबल मैटर बताता है स्टोन के अंदर, ठीक है ना। ब्रैग टेस्ट जो आपका वेदरिंग टू रेजिस्टेंस बताता है, एसिड टेस्ट भी, अ, रेजिस्टेंस टू वेदरिंग बताता है, ठीक। चलिए, ये पूरी टेबल भी मैंने यहाँ पे लगा दी है। ब्रैग टेस्ट फ्रॉस्ट रेजिस्टेंस यानी कि resistance to weathering, acid test भी, अ, वेदर रेजिस्टेंस बताता है, स्मिथ टेस्ट सॉल्युबल मैटर बताता है, ठीक है ना, और क्रिस्टलाइजेशन टेस्ट भी आपकी ड्यूरेबिलिटी बताता है। चारों ड्यूरेबिलिटी टेस्ट हैं और सारे टेस्ट आपके यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, तो टेंशन लेने का बिल्कुल बिल्कुल जरूरत नहीं है, बस क्लास में ध्यान देना है। पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप से मिल ही जाएगा, ठीक है। अगला है which of the following is not a characteristic of a good brick. इनमें से कौन सा ऐसा है जो कैरेक्टरिस्टिक नहीं है एक अच्छी ईंट की? Texture and compactness, water absorption, size and shape या केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट, ठीक है। देखिए, एक गुड अच्छी ब्रिक होने के लिए उसका टेक्सचर उसकी कॉम्पैक्टनेस अच्छी होनी चाहिए, वाटर एब्जॉर्प्शन लिमिट उसमें होनी चाहिए, ठीक है ना, शेप एंड साइज उसका अच्छा होना चाहिए, ठीक है ना, और उसकी केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट से उसका मतलब नहीं है। कैरेक्टरिस्टिक ऑफ गुड ब्रिक, टेक्सचर एंड कॉम्पैक्टनेस अच्छी होनी चाहिए गुड ब्रेक होने के लिए। हाँ हाँ, केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट ही हो सकता है एक ऑप्शन, ठीक है ना। हाँ तो भाई डी आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, Which of the following method is not used to test the degree of fineness of cement? अच्छा, फाइननेस ऑफ सीमेंट आपको बताने के लिए आप कौन कौन सा टेस्ट करते हैं ये पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता है तो आप बता सकते हैं इनमें से कौन सा नहीं इस्तेमाल होता। देखिए फाइननेस ऑफ द सीमेंट हम इसलिए करते हैं फाइननेस टेस्ट ताकि हम उसकी प्रॉपर ग्राइंडिंग चेक कर पाएं, क्योंकि अगर सीमेंट की प्रॉपर ग्राइंडिंग हुई है तो उसका रेट ऑफ हाइड्रेशन सही होगा, उसका रेट ऑफ हाइड्रेशन सही होगा तो उसका rate of development of strength सही होगा, और जब स्ट्रेंथ मिलेगी तभी तो सीमेंट आपके काम का है दोस्त, ठीक है। हाँ जी, तो इसके लिए हम एक सीव मेथड इस्तेमाल करते हैं, एक एयर परमेबिलिटी मेथड इस्तेमाल करते हैं जो कि ब्लेंस एपरेटस पे किया जाता है, एक वैगनर्स टर्बिडिटी मेथड इस्तेमाल करते हैं, लेकिन Wagner's turbidity method Indian standard recommend नहीं करता। इंडियन स्टैंडर्ड तो सीव को और एयर परमेबिलिटी टेस्ट को रिकमेंड करता है, इसलिए आपको क्लास में खासकर सिर्फ दो ही पढ़ाए जाते हैं, ठीक है ना। लेकिन इसमें टेंशियोमीटर मेथड जो होता है ये इस्तेमाल नहीं होता। अब ये किसके लिए इस्तेमाल होता है, ये किसके लिए इस्तेमाल होता है जी? यस एवरीवन प्लीज कमेंट, ये किस चीज के लिए इस्तेमाल होता है? नहीं पता तो नहीं पता लिख देंगे भाई, टाइम नहीं खराब करेंगे अपने लोग, लेकिन मैं मैं एटलीस्ट जानना चाहता हूं कि कितनों को पता है और कितने को नहीं पता। नहीं पता होगा तो थोड़ा सा और कोशिश करेंगे। यस, यूएसए के लिए, ठीक है, नहीं पता, ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं नहीं पता। देखिए टेंशियोमीटर मेथड जो है सॉइल मॉइस्चर पता करने के काम आता है, ठीक है ना। देखिए क्या होता है बेसिकली, जब हम आ, प्लांट को जमीन में लगाते हैं तो प्लांट क्या करता है, कैपिलरी वाटर का इस्तेमाल करता है अपनी ग्रोथ के लिए, ठीक है ना। तो वो एक फोर्स, कैपिलरी जो वाटर है एक अगेंस्ट ग्रेविटी मूव करता है सॉइल के अंदर, ठीक है। तो अगेंस्ट ग्रेविटी मूव करने के लिए कुछ फोर्स उसको लगानी पड़ती है, जो फोर्स उसको लगानी पड़ती है अगेंस्ट ग्रेविटी मूव करने के लिए सॉइल में, वो फोर्स कितनी लगेगी ये मेजर करने के लिए टेंशियोमीटर मेथड का इस्तेमाल किया जाता है, टेंशन मेजर करने के लिए अगेंस्ट ग्रेविटी। चलिए बहुत अच्छे, तो आंसर फिलहाल के लिए क्या है, ये है, क्योंकि नॉट वाला पूछा था। चलिए अगला, which of the following when mixed with lime gives black cement. तो एक नया सवाल कि भाई इनमें से किसको आप सीमेंट के अंदर मिलाएं कि आपको एक ब्लैक सीमेंट मिलता है। देखिए व्हाइट सीमेंट के लिए बेसिकली मैं क्या कर रहा था, आयरन ऑक्साइड की प्रेजेंस को मैंने लिमिट कर दिया था। व्हाइट सीमेंट पे भी सवाल आता है और ब्लैक सीमेंट पे बन सकता है नया। व्हाइट सीमेंट के लिए आयरन ऑक्साइड की जो प्रेजेंस है एक सीमेंट के अंदर, it is not greater than one percent, और उसकी जगह पर एक और इंग्रेडिएंट मिलाया जाता है जिसको हम कहते हैं क्रियोलाइट। कौन सा कहते हैं, सभी लोग लिख कर बताएंगे, क्रियोलाइट। लेकिन ब्लैक सीमेंट के लिए, ब्लैक सीमेंट के बनाने के लिए हम सीमेंट के अंदर, ठीक है ना, क्या करते हैं, ओपीसी सीमेंट के अंदर राइस हस्क ऐश को मिला देते हैं। किसको मिला देते हैं, राइस हस्क ऐश को मिला देते हैं, जिससे कि सीमेंट कैसा निकल के आता है, ब्लैक निकल के आता है। So answer will be nothing but A. Very nice, ठीक है ना, ए निकल कर आएगा। चलिए बहुत अच्छे।
बहुत बढ़िया, ये मैं लिखा रहने देता हूं। अच्छा, एक चीज ये भी है, आपसे एक सवाल और भी पूछा जा सकता है कि मुझे बताइए ब्लैक सीमेंट बनाने के लिए मैं और कौन से सीमेंट का इस्तेमाल कर सकता हूं। तो आप बताएंगे ब्लैक सीमेंट बना, अरे ब्लैक सीमेंट बनाने के लिए आप इसमें एक और सीमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं, that is Portland slag cement plus rice husk, ठीक है ना, राइस हस्क। तो इस, इससे आप एक एफिशिएंट ब्लैक सीमेंट बनाते हैं जो कि कम हीट प्रोड्यूस करता है, जो कि अच्छी खासी स्ट्रेंथ प्रोड्यूस करता है, resistance to chemical attack provide करता है, साथ के साथ आपको वाटर टाइटनेस प्रोवाइड करता है गाइस, ठीक है ना। चलिए, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया। राइस हस्क मिला दीजिए बस, सिंपल, बहुत अच्छे, ठीक है। Which of the following is used to determine the hardness of a material? Part per million scale, Mohs scale, lemniscate scale या मोर्स स्केल। तो आपको बताना है। देखिए, अगर मुझे हार्डनेस एक मटेरियल की मेजर करनी है, जैसे कि स्टोन की, ठीक है, तो स्टोन की हार्डनेस को मेजर करने के लिए जेई साहब मैं किसका इस्तेमाल करता हूं? मैं मेजर करने के लिए इस्तेमाल करता हूं मोह स्केल का। <laughs> ऑप्शन सामने लिखा हुआ है, मोह स्केल का इस्तेमाल करता हूं। और मोह स्केल के ऊपर जिप्सम की जो वैल्यू होती है वो कितनी होती है? तो मोह स्केल पे जिप्सम की वैल्यू होती है दो। कितनी होती है जय साहब? दो होती है, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखेंगे। कैल्साइट जो कि मार्बल में मिलता है तीन, ठीक है ना। क्वार्ट्ज जो कि किसमें मिलता है? आपका ग्रेनाइट में मिलता है, क्वार्ट्जाइट में मिलता है, ठीक है ना। तो ये क्वार्ट्जाइट की स्ट्रेंथ अच्छी होती है, देखो क्वार्ट्ज मिलता है क्वार्ट्जाइट के अंदर सेवन, इसलिए मिलती है अच्छी, बहुत अच्छे। Knots reduce the tensile strength of wood. भाई नॉट्स मतलब गांठ पड़ जाना। जब गांठ किस लिए होती है? जैसे कि आपने किसी टहनी को पेड़ की एकदम से इम्प्रॉपर वे में काट के अलग कर दिया, ठीक है, जैसे आपके हाथ में चोट लग जाती है तो क्या पपड़ी जम जाती है, ठीक है ना, क्या गांठ सी पड़ जाती है, तो उसकी वजह से जैसे कि अगर पेड़ में ऐसा होता है तो उसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ को रिड्यूस में रिडक्शन देखने को मिलता है इस तरह की नॉट की वजह से। और ये अलोंग the grain, कैसे along the grain tensile strength को रिड्यूस करने का काम करता है। मैं देख रहा हूं काफी सारे बच्चे गलत आंसर कर दे रहे हैं भाई, ध्यान दो। अलोंग the grain यानी कि ग्रेन के अलोंग उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाती है, अक्रॉस मतलब परपेंडिकुलर हो जाता, ठीक है ना, ध्यान देंगे भाई जय साहब। और सभी बच्चे सेशन में कोशिश करेंगे कि अपनी तरफ से एक एक लाइक जरूर करें भाई। The fineness modulus of medium sand, आज ही के सेशन में बताया है, ठीक है ना, कि एक मीडियम सैंड के लिए फाइननेस की वैल्यू, फाइननेस मॉडुलस की वैल्यू क्या होती है? 3.2 से 3.56, 2.6 से 2.9, 1.1 से 1.6 या फिर 1.7 से 2.1। तो फाइन सैंड के लिए होती है 2.2 से 2.6, मीडियम सैंड के लिए होती है 2.6 से 2.9, ठीक है ना, और कोर्स सैंड के लिए होती है 2.9 से 3.2। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया।
जय साहब बेहतरीन करना है, जबरदस्त करना है, ठीक है ना। सपने उनके पूरे होते हैं जिनके सपनों में जान होती है, ठीक है ना। सपने उनके पूरे होते हैं जिनके सपनों में जान होती है, परों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, ठीक है। तो अक्सर मेरे जो टीचर है, मैथ्स के टीचर थे बचपन में, वो मुझसे ये बात कहते थे और मुझे ये बात आज भी बखूबी, ये जो उनका डायलॉग है मुझे अक्सर याद रहता है, ठीक है ना। और मतलब मैं जब भी उनसे मिलता हूँ तो ये डायलॉग उनको ज़रूर सुनाता हूँ, और अगर कभी उनको ये वीडियो देखने का मौका भी मिलेगा तो मैं ज़रूर कहूँगा कि ऐसे लोग मुझे बहुत इंस्पायर करते आए हैं और उन्हीं की वजह से आज मैं आप लोगों को पढ़ा पा रहा हूँ। तो उन टीचर्स के लिए जो हमें सिखाया, जिन्होंने बेहतर बनाया हमें, उनके लिए एक जोरदार क्लैपिंग मुझे हो, लगता है होनी चाहिए, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। तो हौसला बड़ा होना चाहिए, ठीक है ना, और हौसला बड़ा है तो हम जीवन में हर चीज कर सकते हैं दोस्त, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। Which of the following is not related to hardening of lime, ठीक है ना। आपको ये बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा है जो कि हार्डनिंग ऑफ लाइम से रिलेटेड है ही नहीं, ठीक है ना, है ही नहीं। <laughs> देखिए अब चार ऑप्शन है अपने पास जेई साहब, इन चार ऑप्शन में से ढूंढने का है। तो मैं आपको पूरा कॉन्सेप्ट इसमें समझाना पड़ेगा मुझे, क्योंकि अगर मैं सिर्फ आंसर बता भी दूंगा तो कोई फायदा नहीं होना है, ठीक है ना जेई साहब। तो देखिए मैं सिंपल सा बताता हूं। देखिए लाइम जो है, ठीक है ना, वो क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड। कैल्शियम ऑक्साइड जब पानी के साथ रिएक्ट करता है तो कौन सी रिएक्शन होती है आप मुझे बताएंगे। वो बनाता है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। जो रिएक्शन होती है पानी के साथ हो रही है, इसलिए इसको हाइड्रेशन कहा जाता है, और इसी को एक और नाम भी दिया जाता है स्लेकिंग। हालांकि जब ये पानी एकदम तेजी से एब्जॉर्ब कर लेता है और उसके बाद जैसे जैसे इसमें से पानी इवेपोरेट करता है, ठीक है ना, तो ये हाइड्रेटेड प्रोडक्ट धीरे धीरे हार्ड होता चला जाता है और ये एक हार्ड लाइम में कन्वर्ट होता है। इसको कहा जाता है हार्ड हाइड्रेट हार्डनिंग। तो एक तो ये होता है। उसके बाद जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है ये हवा में से क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड और जो मॉइस्चर है उसको एब्जॉर्ब कर कर, ठीक है ना, ये क्या बना लेता है, कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता है, यानी कि लाइमस्टोन बना लेता है, और लाइमस्टोन बनकर फिर से हार्ड हो जाता है, ठीक है ना, कैल्शियम कार्बोनेट बना लेता है, इसको कहा जाता है कार्बोनेट हार्डनिंग, ठीक है ना। और इसके साथ साथ सीमेंट के अंदर भी लाइम होता है। जो सीमेंट के अंदर पानी के मिलने की वजह से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है, वो सिलिकॉन डाइऑक्साइड के साथ, क्योंकि सीमेंट के अंदर सिलिका भी होता है, तो इसके रिएक्शन से बनता है कैल्शियम सिलिका हाइड्रेट, इसको कहा जाता है हाइड्रोसिलिकेट हार्डनिंग। तो ये तीन तरह की हार्डनिंग हमें देखने को मिलती है, और एक हार्डनिंग जो हमें देखने को नहीं मिलती लाइम के साथ, that is amino sulphide hardening. तो यहां पर आंसर क्या हो सकता है guys? Yes everyone, yes everyone, यस, ठीक है ना, तो आंसर होगा डी, क्योंकि इसने नहीं वाला पूछा है ना। बहुत अच्छे, नॉट रिलेटेड, बहुत बढ़िया। अगला देख लेते हैं, specific surface area of ordinary Portland cement is not less than, ठीक है ना, 225 मीटर स्क्वायर पर केजी में पूछा है, 150, 100 या फिर 175। अब देखिए ध्यान देने की बात यह कि इसके साथ साथ आपको इस बात का भी ध्यान देना है कि आपसे अगर आपसे ये सवाल पूछता है कि रैपिड हार्डनिंग सीमेंट का बताओ, सुपर सल्फेटेड सीमेंट का बताओ, लो हीट सीमेंट का बताओ, किसी का भी पूछा जा सकता है इनमें से। तो जिन जिन का पूछा जा सकता है वो मैं साथ में आपको बता देता हूं। हालांकि ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए तो 225 हो जाएगा, रैपिड हार्डनिंग सीमेंट की फाइननेस बढ़ा दी गई थी 325, 325, सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट के लिए 400, ठीक है ना, पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट के लिए 300 metre square per KG, high alumina cement के लिए 225 metre square per KG, low heat cement के लिए 320 मीटर स्क्वायर पर केजी, ठीक है ना। तो यहां पर आंसर क्या बन जाएगा, ए बन जाएगा, ठीक है ना। तो एक चीज मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, मोहित सर हैं आपके साथ क्लास में और मोहित सर आपके इलेक्ट्रिकल के एक दिग्गज हैं, सभी लोग आप हार्ट साइन के साथ इनका welcome जरूर करें भाई, ठीक है ना। और मैं एक चीज मोहित सर के आने पर अनाउंस करता हूं आज की क्लास के अंदर कि जल्द मैं आप लोगों के लिए एक जनरल इंजीनियरिंग का सेशन लेकर आऊंगा, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और सिविल का, क्योंकि आपको पता है कि अभी आपका जेएसएससी जेई का एग्जाम होने वाला है और उसके अंदर जनरल इंजीनियरिंग आपसे पूछी जाएगी। तो उसके अंदर तीन दिग्गज होंगे, एक होंगे मोहित सर आपके इलेक्ट्रिकल जो कि आपको मदद करेंगे जनरल इंजीनियरिंग में, दूसरे होंगे आपके राहुल सर जो कि मैकेनिकल इंजीनियरिंग से होंगे, और तीसरा थोड़ी बहुत मदद मैं भी आपकी कर दूंगा। चलिए तो कोशिश करते हैं, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, which of the following is not used as an additive in manufacturing of bricks, ठीक है। तो ब्रिक्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए आप मुझे बताएंगे कि इनमें से किसको एज एन एडिटिव नहीं इस्तेमाल किया जाता और क्यों। Sawdust, basalt, stone dust, sandy loam या फिर राइस हस्क ऐश। तो ध्यान देने की बात यह है कि भाई ब्रिक की मैग्निफाई, जब ईंट को मैन्युफैक्चर किया जाता है तो हम उसके अंदर बसाल्ट स्टोन का इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये अच्छी खासी स्ट्रेंथ देता है, एक अच्छी स्ट्रेंथ वाला स्टोन है, इग्नियस रॉक है, ठीक है ना। सैंडी लोम का इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि लोम एक मिक्सचर होती है सिल्ड, सैंड और क्ले का, जिसकी वजह से एक ये वेल ग्रेडेड और डेंस सॉइल होती है। इसको one of the best construction material of the soil भी माना जाता है। राइस हस्क ऐश ये एक ऐसा मटेरियल है जो कि पोजोलानिक मटेरियल है, इसके अंदर सिलिका होता है जिसकी वजह से अच्छी स्ट्रेंथ मिलती है, तो इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन सॉ डस्ट का इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि ये बहुत पानी एब्जॉर्ब करती है और आपकी ईंट भी पानी एब्जॉर्ब करने लगेगी, जिसकी वजह से उसकी जो कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो भैया इस्तेमाल करें या नहीं करें? नहीं करेंगे। क्या इस्तेमाल भाई, ठीक है ना, इस्तेमाल नहीं करेंगे, नॉट यूज्ड, ठीक है ना। क्यों यूज नहीं करते चचा बताएंगे। नंबर वन, ठीक है ना, वाटर एब्जॉर्प्शन हाई, लिखकर बताएंगे क्या होता है, वाटर एब्जॉर्प्शन हाई होता है, ठीक है ना, तुम हाई मत हो जाना। दूसरा कि भाई वाटर एब्जॉर्प्शन हाई होने के साथ साथ इसकी लो बियरिंग कैपेसिटी होती है। तो भाई साहब हटाओ, खत्म करो इसको, खत्म करो, हड़प, ठीक है भाई। चलिए अगला देख लेते हैं। The density of steel ranges between, steel की जो डेंसिटी है वो किसके बीच में होती है? 4.6 से 5.3 के बीच में, 2.5 से 2.8 के बीच में, 5.5 से 6.2 के बीच में, या फिर 7.8 से 7.9 के बीच में। तो देखिए स्टील की density is nothing but 7850 KG per metre cube, 7850 KG per metre cube यानी कि लगभग लगभग 7.85 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि बनती है वैल्यू 7.8 से 7.9, ठीक है ना, 7.8 से 7.9 ग्राम पर सीसी। बहुत अच्छे, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं जय साहब। बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे क्वेश्चन को लगा के जाएं आज, ठीक है ना, फोड़ देंगे, क्वेश्चंस का महाकुंभ है भाई, ठीक है ना। तो bitumen is obtained from, bitumen को आप किससे ऑब्टेन करते हैं? नेचुरल ऑर्गेनिक बेस से, सिंथेटिक से, पेट्रोलियम से या फिर कोल से। तो देखिए बेसिकली दो आपसे पूछे जाते हैं। नंबर वन is कि भाई बिटुमिन जो ऑब्टेन किया जाता है वो आपका किया जाता है फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। लिखकर बताएंगे किससे ऑब्टेन किया जाता है? फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन से। और फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन किसका? पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का। दूसरी बात आपसे पूछा जाता है कि तार किससे ऑब्टेन किया जाता है, तो तार ऑब्टेन किया जाता है डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन से। और डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन किसका किया जाता है? ये किया जाता है वुड का या फिर आपके कोल का, वुड का या फिर कोल का। Bitumen is soluble in carbon tetrachloride CCl4 या फिर कार्बन डाइसल्फाइड CS2, यानी कि, और दूसरा तार, tar is soluble in toluene. लिखकर बताएंगे टाउलिन किसमें सॉल्युबल होता है जी? टाउलिन में सॉल्युबल होता है तार। बहुत अच्छे। अगला, the two main components of Portland cement are, ठीक है ना जय साहब, पोर्टलैंड सीमेंट के आपको बताना है दो मेजर कंपोनेंट कौन से होते हैं, tri calcium silicate, di calcium silicate, tetra calcium aluminoferrite या ट्राई कैल्शियम एल्यूमिनेट। तो चार ही बॉक्स कंपाउंड होते हैं, वही लिखे हुए हैं इसमें। तो देखिए सबसे मेजर क्वांटिटी में कौन होते हैं? बड़े भैया, ठीक है ना, कौन होते हैं? प्यार से हम क्या बुलाते हैं इनको? बड़े भैया। बड़े भैया का नाम क्या है? एलाइट। एलाइट बोले तो सी थ्री एस, क्योंकि ये अर्ली स्ट्रेंथ देने का काम करते हैं और 45 से 65% के बीच में अवेलेबल होते हैं। दूसरे जो मेजर इंग्रेडिएंट है इसके अंदर वो किनका है? वो है छोटे भैया का, यानी कि छोटू भाई। इनको हम प्यार से क्या बुलाते हैं? कूल गाय, क्योंकि इनका रेट ऑफ हाइड्रेशन और इनका हीट ऑफ हाइड्रेशन क्या होता है? मिनिमम होता है, ठीक है ना। और ये अल्टीमेट स्ट्रेंथ भी प्रोवाइड करने का काम करते हैं। तो मेजर इंग्रेडिएंट एक बनता है सी टू एस, एक बनता है सी थ्री एस, यानी कि tri calcium silicate and di calcium silicate. Very nice guys, बहुत अच्छे।
बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। The preparation of surface of stone to obtain plane edges और to obtain stones for required size and shape is known as. कि भाई मैंने क्या किया, पत्थर को जो भी रिक्वायर्ड शेप और साइज में मुझे चाहिए थे उसको ऑब्टेन करने के लिए एक प्रोसेस परफॉर्म किया, जिसे मैं क्या कहता हूं, quarrying of stones, blasting of stone, seasoning या फिर ड्रेसिंग। देखिए क्वेरिंग का है बड़े बड़े चट्टानों से पत्थरों को वेजेस के फॉर्म में तोड़कर लाना, क्वेरिंग। अब वहां पर क्वेरिंग करने के लिए चार मेथड हम बेसिकली इस्तेमाल करते हैं, वो चार कौन से आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में, ठीक है ना। ब्लास्टिंग मेथड जो है क्वेरिंग ऑफ स्टोन का ही एक मेथड है, इसमें सबसे पावरफुल एक्सप्लोजिव कौन सा होता है आप मुझे बताएंगे। Seasoning of stone basically reduction of moisture content के लिए इस्तेमाल किया जाता है पत्थरों में। ड्रेसिंग ऑफ स्टोन बेसिकली वही शेप एंड साइज जो आप इसको देना चाहते हैं इसके लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसमें सबसे पावरफुल एक्सप्लोजिव जो कि ब्लास्टिंग में इस्तेमाल होता है उसे हम कहते हैं डायनामाइट। और इसके साथ साथ हम चार मेथड क्वेरिंग करने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं स्टोन्स की, पहला है हमारा एक्सकेवेशन मेथड, दूसरा है हमारा वेजिंग मेथड, तीसरा है हमारा हीटिंग मेथड और चौथा है हमारा क्या, ब्लास्टिंग मेथड। इसके नोट्स मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी आप लोगों के लिए डाले हुए हैं, आपने नहीं डाउनलोड किए, नए बच्चे हैं तो सेशन को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और टेलीग्राम ग्रुप को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करके shubham agarwal sir testbook पे क्लिक करके आप ज्वाइन कर लें, ताकि आप इसके नोट्स भी डाउनलोड कर पाएं और आज की क्लास के जो महाकुंभ के क्वेश्चन हैं उनको भी डाउनलोड कर पाएं। चलिए बहुत अच्छे। Marble is a type of rock, igneous, sedimentary, metamorphic या फिर ग्रेनाइट। तो ध्यान देने की बात यह कि मार्बल एक ऐसा पत्थर है जो कि मेटामॉर्फिज्म से बनता है, किसके, लाइमस्टोन के। इसके अंदर जो मेजर मिनरल होता है वो कौन सा होता है आप मुझे बताएंगे, और उसकी मोह स्केल पे कितनी वैल्यू होती है ये भी आपको बताना है, ठीक है ना। साथ के साथ यहां पर मार्बल एक मेटामॉर्फिक रॉक है जो कि कैल्शियरियस होता है नेचर में, जो कि आपका नॉन फोलिएटेड की कैटेगरी में आता है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करता हूं ये अनस्ट्रेटिफाइड की कैटेगरी में आता है। इसके साथ साथ ये भाई मेटामॉर्फिक तो मैंने बोल ही दिया, कैल्शियरियस होता है ये भी बोल ही दिया। इसमें मेजर जो होता है कैल्साइट मिनरल होता है, और कैल्साइट मिनरल की मोह स्केल पे जो वैल्यू होती है वो बेसिकली क्या होती है, थ्री होती है, three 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 three, ठीक है ना। तो देखिए मेटामॉर्फिक रॉक में ग्नेस, क्वार्ट्जाइट, मार्बल, स्लेट और सिस्ट, ये एग्जाम्पल से आप याद रखेंगे। जितना जितना लिख सकते हैं लिखें, जिसको याद कर सकते हैं याद करके लिखें। मतलब ऐसा नहीं है गर्लफ्रेंड को याद करके लिखना शुरू कर दिया या बॉयफ्रेंड को याद कर, ना ना ना, ऐसे नहीं चलेगा, इसको इसको याद करना मियाँ, ठीक है ना। Igneous rock, basalt, dolerite, trap, granite, syenite, gabbro, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है ना। इसके साथ साथ सेडिमेंट्री रॉक्स में sandstone, limestone, laterite, dolomite, gypsum, shale, chalk, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं। इस पूरी क्लासिफिकेशन को मैंने दे दिया है। इसके साथ साथ आपको खास एक बात और भी ध्यान रखनी है कि ये तो जियोलॉजिकली आपने क्या किया, क्लासिफाई किया है। अगर आपसे पूछ लिया जाए फिजिकली तो स्ट्रेटिफाइड की कैटेगरी में कौन आ जाएगा, सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, शेल, जिप्सम और स्लेट।
अनस्ट्रेटिफाइड की कैटेगरी में अभी अभी मैंने बताया था, ठीक है ना, granite, basalt, trap, diorite, dolerite, gabbro, syenite. और इसके अलावा फोलिएटेड की कैटेगरी में बताएंगे स्लेट, शिस्ट, ग्निस। तो मैंने आप लोगों के लिए शॉर्टकट टेबल्स भी बना दी हैं, ये पीडीएफ में लगी हुई मिल जाएंगी, टेंशन नहीं लेने का। कोशिश करनी है क्लास में जितना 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 लिख लिख सकते हैं, जितना ध्यान दे सकते हैं दे दें, क्योंकि आज की मेहनत कल की कमाई है। याद रखना, today's learning is tomorrow's earning. आज जो आप अपने छह महीने एक साल में जो कर गुजरेंगे वो आपके आने वाले चालीस साल बताएंगे कि भाई आपने उस एक साल में क्या किया था, ठीक है ना, उस एक साल में आपने क्या किया था, इस बात से आपके आने वाली चालीस साल की जिंदगी तय होनी है। तो इस बात पे आपको पूरा गौर करना है, पूरी मेहनत करनी है, पूरा जोश दिखाना है। सो हाउस द जोश एवरीवन? यस, सभी लोग लिखकर बताएंगे भाई। कैल्शियस रॉक्स, ध्यान से प्यार से, ठीक है ना, मार्बल, लाइमस्टोन, डोलोमाइट, जिप्सम। इसके अलावा कोई एक याद आ रहा हो तो मुझे खासकर बताएंगे, ठीक है ना। दूसरा है siliceous rock, granite, basalt, gneiss, syenite, trap, sandstone, syenite, argillaceous slate, laterite और शिस्ट, ठीक है ना। तो मैंने पूरी पूरी टेबल्स बना दी हैं ताकि आप बढ़िया तरीके से करें। एंड जोश हमेशा हाई होना चाहिए भाई। भाई इंजीनियर हो, ठीक है ना, कॉलेज में चोट खाए हुए हो तो अब भी हाई नहीं होगे तो कब होगे, हैं जी। चलिए, the soundness of Portland cement can be tested, ठीक है ना, soundness of Portland cement can be tested by Le Chatelier's apparatus, by Vicat's needle, by sieve analysis, by specific surface analysis. Yes everyone, देखिए ध्यान देने की बात है कि साउंडनेस को साउंड अनसाउंडनेस बेसिकली सीमेंट में तीन वजहों से होती है, ठीक है ना। किसकी वजह से होती है? एलएसएम की वजह से होती है। किसकी वजह से बताएंगे? एलएसएम की वजह से। इसमें एल क्या है? लाइम, ठीक है ना, एस क्या है? सल्फर, ठीक है ना, और एम क्या है? मैग्नीशिया। तो unsoundness of cement is due to LSM, ठीक है ना, किसकी वजह से होती है? एलएसएम। इसमें लाइम की वजह से अनसाउंडनेस निकालते हैं हम और मैग्नीशिया की वजह से निकालते हैं। लाइम की अनसाउंडनेस ली चैटलियर्स एपरेटस भैया की मदद से बताया जाता है और ऑटोक्लेव एपरेटस लाइम और मैग्नीशिया दोनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? Le Chatelier's apparatus. Distemper is a type of oil paint, enamel paint, water paint या फिर आपका वार्निश। तो देखिए डिस्टेम्पर क्या होता है? एक सस्ती क्वालिटी का पेंट होता है। क्या होता है? एक सस्ती क्वालिटी का पेंट होता है। अब सस्ती क्वालिटी का पेंट होता है, ये वॉशेबल होता है, ठीक है ना, इसकी स्टिकनेस बहुत अच्छी नहीं होती, ये सिर्फ इंटीरियर वर्क्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। लेकिन मैं आपको बता देता हूं अब ऐसा नहीं रहा, ये सिर्फ किताबों में ऐसा है, ठीक है ना। तो किताबों के हिसाब से ये वाटर पेंट है। देश की हमारी एक कंपनी जिसका नाम है एशियन पेंट, उसने ये कर दिखाया है कि वो अब डिस्टेम्पर को वॉशेबल पेंट में भी कन्वर्ट कर दिया, यानी कि आप उस पर पानी भी पड़ जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन एग्जाम में वॉशेबल ही बोलना, ठीक है। और ये कलर, मतलब ये व्हाइट कलर का होता है वैसे तो, लेकिन इन्होंने इसको कलरफुल भी बना दिया है, तो इसीलिए आप सुनते होंगे एशियन पेंट के ऐड आते हैं, शाहरुख खान साहब इसका ऐड करते हैं, ठीक है ना। क्यों इतने बड़े एक्टर उसका ऐड, ऐड कैसे कर पा रहे हैं कि भाई एशियन पेंट इतना बड़ा हो चुका है, इतना बड़ा हो चुका है कि अब वो शाहरुख खान को भी अफोर्ड कर पा रहे हैं। <laughs> ठीक है भाई। The moisture content of timber used in building frames should be 0 से 6%, 7 से 10%, 13 से 20%, 20 से 27%। अब देखो यहां पर बड़ा हैक है, बड़ा भयंकर हैक है, ठीक है, कि भाई मॉइस्चर कंटेंट वैसे तो एक लकड़ी के अंदर हम रिड्यूस करके 10 से 12% पे ले जाते हैं। कितने पे ले जाते हैं सभी लोग लिखकर बताएंगे, 10 से 12% पे। लेकिन इंडियन स्टैंडर्ड कोड कौन सा, I S 287, कौन सा I S 287, अलग अलग चीजों में कितना मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए बताता है, और उसको भी जोन्स में बांटा हुआ है, मतलब पूरे देश को 4 जोनों में बांटा गया है। अब वहां पे कोई एयरक्राफ्ट में लकड़ी इस्तेमाल हुई है तो जोन 1 में अगर वो है तो 10%, जोन 2 में है तो 12%, जोन 3 में है तो 14%, जोन 4 में है तो 15%। अब जेई का तो दिमाग घूम जाएगा, इतना कहां से याद करेगा, है ना, इतनी बड़ी टेबल, और ये भी पूरी टेबल की मैंने आधी दिखा रहा हूं मैं, लेकिन अब मैं इसमें से बताता हूं आपको याद क्या रखना है। जेई साहब ध्यान देंगे, इसमें से दो वैल्यू, एक बीम में कितनी होनी चाहिए, क्योंकि जेई का काम है बीम बनाना, तो भाई 10 से 16%, कितना, 10 से 16%, ठीक है, ठीक हो गया। 10 जोन 1 में, 12, 14 और 16, दो दो का गैप देते चले जाओ। डोर और विंडो में अगर डोर की थिकनेस 50 एमएम से ज्यादा है, थिकनेस ठीक है ना, 50 एमएम से ज्यादा है तो जोन 1 में 10, 12, 14 और जोन 4 में 16, ठीक है ना। अगर 50, सॉरी कम थी, अगर ज्यादा लिख दिया मैंने, कम है, कम कम अप टू, नहीं ओहो फिर गड़बड़ कर दी, ज्यादा ही लिखा था, सही लिखा था, ठीक है ना। अगर कम है, सॉरी कम है तो कम के केस में 8%, 10%, 12% और 14%, ठीक है ना। तो ऐसे ऐसे दो दो का गैप देते चले जाओ, बस सिंपल है। तो भैया 0 से 14% और 0 से और ये 16%, तो ये बेसिकली 8 से आपका बन जाता है 16%। तो 8 से 16% की जो रेंज है एक बार के लिए सबसे सूटेबल जो है इसी सी ऑप्शन में बैठेगी, ठीक है ना गाइस, बहुत अच्छे, ठीक है, बहुत बढ़िया, चलिए बहुत अच्छे गाइस, ठीक है ना। और मोहित सर भी देखिए पूरा पूरा आपका उत्साह भी बढ़ा रहे हैं, ठीक है। तो कोशिश करनी है कि जिंदगी में बेहतर करना है और मिलकर करना है, ठीक है। जैसे कि मोहित सर और हम, हमारी पूरी टीम आप लोगों के लिए कोशिश कर रही है कि आप बेहतर कर पाए। Plywood is identified by volume, weight, thickness या फिर एरिया। तो ध्यान देने की बात यह है कि प्लाईवुड जो है, मैंने पिछली क्लास में आपको बताया कि वीनर्स की मदद से बनाई जाती है। इसको परपेंडिकुलर डायरेक्शन में जब हम वीनर्स को लगाते हैं तो इससे वुड की स्ट्रेंथ सिर्फ एक डायरेक्शन में मिलती है, लेकिन प्लाईवुड की स्ट्रेंथ हमें दोनों डायरेक्शन में मिल पाती है। वुड का जो श्रिंकेज है एक डायरेक्शन में ज्यादा होता है, दूसरे डायरेक्शन में कम होता है, ठीक है ना। रेडियल डायरेक्शन में ज्यादा होता है, लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में कम होता है, लेकिन प्लाईवुड का श्रिंकेज दोनों ही डायरेक्शन में कम हो जाता है और स्ट्रेंथ दोनों डायरेक्शन में बढ़ जाती है। इसको सिग्निफाई करने के जो दो आंसर आपको अलग-अलग जगहों पर दिए गए हैं, ठीक है ना। तो फ्री वाले वेबसाइट्स के ऊपर आपको इसका आंसर जो दिया गया है वो आपको थिकनेस दिया गया है, ठीक है ना। लेकिन आपको ध्यान देना है कि इसका plywood is always identified by, ठीक है ना, लेयर्स की तीन प्लाई की है, पांच प्लाई की है, सात प्लाई की है, नौ प्लाई की है या ग्यारह प्लाई की है, ठीक है ना। अब यहां पर आंसर लेयर तो है ही नहीं, अब आंसर तो लेयर में है ही नहीं, ठीक है ना, तो आंसर इसका लेयर ही है। लेकिन अगर लेयर ऑप्शन में नहीं है तब आप थिकनेस कह सकते हैं, तो सेकेंडरी ऑप्शन थिकनेस है, ठीक है ना, सेकेंडरी ऑप्शन थिकनेस है। इसलिए जो छापा छापी वाले कंटेंट वाले हैं उन्होंने थिकनेस आंसर दिया है, अगर ऑप्शन में लेयर लिखा है तब भी, ठीक है। तो आपको ये नहीं करना है क्योंकि आप छापा छापी वाले इंजीनियर नहीं है। कौन से वाले इंजीनियर नहीं है? छापा छापी वाले, ठीक है ना, क्योंकि आपको पता है कि भाई उसको हम नंबर ऑफ लेयर्स के हिसाब से सिग्निफाई करते हैं और उसके साथ साथ अगर लेयर ऑप्शन में नहीं है तो फिर आप थिकनेस के हिसाब से करेंगे। और मैं आपको बता दूं इससे रिगार्डिंग सवाल पिछले ही साल, मतलब पिछले क्या इसी साल 2023 का जो इंजीनियरिंग सर्विसेज का पेपर था उसी में ये सेम सवाल पूछा गया था कि मुझे बताइए कि सात प्लाई वाली जो प्लाईवुड होती है उसकी थिकनेस कितनी होती है, ठीक है ना। तो नौ एम एम, बारह एम एम, क्या कहते हैं पंद्रह एम एम और सोलह एम एम। कितनी? नौ, बारह, पंद्रह और सोलह। कितने? नौ, बारह, पंद्रह और सोलह, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अगला है the process of mixing, transporting, placing and compacting concrete using ordinary Portland cement should not take more than, कि भाई आपने एक कंक्रीट को बनाया, उस कंक्रीट को मिक्स करने में, ट्रांसपोर्ट करने में, प्लेस करने में और कॉम्पैक्ट करने में आपको किससे ज्यादा समय नहीं लगना चाहिए गाइस? तो आपको तीस मिनट से ज्यादा समय नहीं लगना चाहिए। क्यों नहीं लगना चाहिए भाई? क्योंकि वो तीस मिनट के बाद सेट होना शुरू कर देगा, अपनी प्लास्टिसिटी को लूज करना शुरू कर देगा गाइस, ठीक है। तो यहां पर आंसर तीस मिनट, बहुत अच्छे। Setting time of cement decreases by adding, setting time cement का डिक्रीज करता है किसके ऐड होने से? जिप्सम के ऐड होने से, कैल्शियम क्लोराइड के ऐड होने से, सोडियम ऑक्साइड के ऐड होने से, कैल्शियम सल्फेट के ऐड होने से। तो ध्यान देने की बात है, मुझे पूरा यकीन था कि आप इसमें आंसर जिप्सम देंगे, ठीक है ना, पूरा यकीन था। चचा मान जाओ यार, जिप्सम रिटार्डर का काम करता है, तीस मिनट का काम साठ मिनट में कराता है, लेकिन कैल्शियम क्लोराइड साठ मिनट का काम तीस मिनट में कराता है। और उसको सेटिंग टाइम डिक्रीज करना है, साठ मिनट का काम तीस मिनट में कराना है, ठीक है ना। हमने रैपिड हार्डनिंग सीमेंट से जब एक्स्ट्रा रैपिड हार्डनिंग सीमेंट बनाया था, रैपिड हार्डनिंग सीमेंट का इनिशियल सेटिंग टाइम तीस मिनट था, एक्स्ट्रा रैपिड हार्डनिंग सीमेंट का सेटिंग टाइम जो था, इनिशियल सेटिंग टाइम वो बीस मिनट था। हमने तीस मिनट का काम बीस मिनट में करना शुरू कर दिया था। किसकी मदद से? कैल्शियम क्लोराइड C A C L two की मदद से। जेई साहब चलिए फिर भी मैं कुछ एग्जाम्पल रिटार्डर और एक्सेलरेटर के आपको दे देता हूं, ठीक है ना। तो कैल्शियम क्लोराइड आपका एक एक्सेलरेटर की तरह काम करता है, तीस मिनट का काम साठ मिनट का काम तीस मिनट में करा देता है, तीस मिनट का काम पंद्रह मिनट में करा देता है, राइट है। चलिए तो एक चीज ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अक्सर मैंने एक चीज देखी है, बच्चों के मन में क्या एक बहुत गलतफहमी डाल दी गई, और वो पूछे क्या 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 पूछे, क्या क्या गलतफहमी डाल दी गई? यस एवरीवन प्लीज, क्या गलतफहमी डाल दी गई पूछे, और चक्कर में बच्चे बबरा रहे हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करें। अब मैं बताता हूं क्या चल रही है। बारह घंटे की मैराथन। अब बारह घंटे की मैराथन, अच्छा एक बात बताओ, प्रैक्टिकली तुम मुझे बताओ, अगर मैं बारह घंटे की मैराथन आपके लिए लगा दूं आप कर पाओगे? प्रैक्टिकली बताइए, क्या मैं बारह घंटे की मैराथन आपके लिए लगा देता हूं, अगर मैं यहां खड़े होकर बारह घंटे भी पढ़ा देता हूं, क्या आप कर पाएंगे? भाई प्रैक्टिकली नहीं कर पाएंगे, ठीक है ना। लेकिन जो काम हम बारह घंटे में करते हैं अगर उसे हम दो घंटे में कर दिखाएं तो क्या ये मैराथन है? बारह घंटे का काम दो घंटे में या दो घंटे का काम बारह घंटे में? यस एवरीवन प्लीज, यस। तो मैराथन का मतलब होता है बारह घंटे का काम दो घंटे में करना, ठीक है ना। दो घंटे का काम बारह घंटे में करना नहीं, सही बात है। And this is why we are engineers, this is why, ठीक है ना, हम अपने आप में एक टेक्निकल लोग कहलाते हैं, हमारा आईक्यू ज्यादा होता है। यस और no? So you can clap for yourself guys, ठीक है ना। तो देखिए यहां पर हमें काम, मैराथन का मतलब होता है हमें जो काम हम दस घंटे में बारह घंटे में करते हैं दो घंटे में करके दिखाना है। अभी तक आप करीब साठ से ऊपर सवाल लगा चुके हैं, एग्जैक्टली मेरे पास गिनती नहीं है, लेकिन साठ से ऊपर जितना मुझे पता है। और आपने इतने सवाल आप देखेंगे एडिशनल इंफॉर्मेशन के साथ, उसके बारे में और और क्वेश्चंस के साथ साथ, यानी कि साठ इंटू साठ एक सौ बीस क्वेश्चन, एक इंटू कह दिया प्लस, ठीक है ना, तो एक सौ बीस से ऊपर क्वेश्चन लगा चुके हैं, क्योंकि आप हर क्वेश्चन के अंदर एडिशनल चीजें भी सीख रहे हैं। तो बताइए पैंसठ क्वेश्चन लगा चुके हैं, ले, ठीक है, चलिए बहुत अच्छे, ठीक है। तो पैंसठ पैंसठ एक सौ तीस हो गए, अगर मैं सिर्फ एक एक क्वेश्चन ही एक्स्ट्रा काउंट करके चलूं तो भी। तो commonly use lime for work under water, पानी के अंदर या फिर डैम्प सिचुएशंस में, तो मैंने बताया था कौन सा इस्तेमाल करेंगे, फैट लाइम करेंगे, लीन लाइम करेंगे, फीबली हाइड्रोलिक लाइम करेंगे या एमिनेंटली हाइड्रोलिक लाइम करेंगे। तो जेई साहब कि डैम्प लोकेशन जहां पर पानी की प्रेजेंस है वहां पर उसके अंदर हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज होनी चाहिए। हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज आपको हाइड्रोलिक लाइम में मिलती हैं। हाइड्रोलिक लाइम भी तीन तरीके के होते हैं, फीबली, मॉडरेटली और एमिनेंटली। फीबली हाइड्रोलिक लाइम के अंदर क्ले का परसेंटेज जो होता है वो पांच से दस परसेंट होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन इसके अंदर बीस से तीस परसेंट का होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। And it can be use for preparing the mortars as well as in the damp locations. तो आंसर क्या बन जाएगा? डी बन जाएगा। बहुत अच्छे जय साहब। अगला, granite is an example of aqueous rock, sedimentary rock, metamorphic rock या फिर इग्नियस रॉक। तो भाई ग्रेनाइट आपका जो एग्जांपल है वो ग्रेनाइट आप बताएंगे किस किस क्लासिफिकेशन में आता है, क्योंकि ग्रेनाइट से बहुत बार ये सवाल आता है। तो ग्रेनाइट एक इरप्टिव रॉक है, इरप्टिव रॉक है, इसके अलावा ये एक इंट्रूसिव रॉक है, इंट्रूसिव रॉक है। इंट्रूसिव रॉक के साथ साथ ये एक प्लूटोनिक रॉक है, ठीक है ना। प्लूटोनिक रॉक के साथ साथ ये एक सिलीशियस रॉक भी है। ये सिलीशियस रॉक होने के साथ साथ एक अनस्ट्रेटिफाइड रॉक भी है, ठीक है ना। अनस्ट्रेटिफाइड रॉक होने के साथ साथ इरेप्टिव यानी कि ये एक इग्नियस रॉक भी है। तो यानी कि ये आंसर क्या बनता है जय साहब? आंसर डी बनता है। वेरी नाइस, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, ठीक है ना। तो ये इरप्टिव भी है, इग्नियस भी, इंट्रूसिव भी है, प्लूटोनिक भी है, सिलीशियस भी है और अनस्ट्रेटिफाइड भी है। फिजिकली अनस्ट्रेटिफाइड है, केमिकली सिलीशियस है, ठीक है ना। इग्नियस, इग्नियस के हिसाब से देखें तो प्लूटोनिक है, ठीक है ना। सरफेस के हिसाब से देखें तो इंट्रूसिव है, ठीक है ना। और साथ के साथ जियोलॉजिकली देखें तो इग्नियस है। बहुत अच्छे, तो आंसर मैंने पूरी टेबल भी यहां पे लगा दी है, आपको मिल जाएगी, ठीक है भाई। अगला, which of the following statement is wrong, इनमें से कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो कि गलत है जय साहब? In English bond vertical joints in the header courses come over each other and the vertical joints in the stretcher courses are also in the same line. Rules of bonding हम बॉन्डिंग में इस्तेमाल करते हैं और रूल्स ऑफ बॉन्डिंग के हिसाब से हर एक ऑल्टरनेट कोर्स के अंदर, ठीक है ना, हर एक ऑल्टरनेट कोर्स के अंदर जो जॉइंट्स हैं वो एक दूसरे के पैरेलल हो, मतलब एक लाइन में आने चाहिए, ऑल्टरनेट कोर्स में, सेम कोर्स में नहीं, ठीक है ना। तो ये बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है। तो हेडर हेडर वाले एक लाइन में आने चाहिए, जैसे ये हेडर हेडर वाले हैं तो ये ये हेडर, और स्ट्रेचर स्ट्रेचर वाले एक लाइन में आने चाहिए, तो बिल्कुल सही है। In English bonding the header course should start with a queen closure. देखिए हेडर कोर्स में क्वीन क्लोजर लगेगा, लेकिन स्टार्ट स्टार्ट नहीं होगा, स्टार्ट तो हेडर से ही होगा, दूसरे नंबर पे क्वीन क्लोजर लगेगा, ठीक है ना। और उसके बाद ए कोर्स बी कोर्स को रिपीट करते जाएंगे, ए कोर्स बी कोर्स को रिपीट करते जाएंगे, और इस तरह बनती है इंग्लिश बॉन्डिंग। और फ्लेमिश बॉन्डिंग में क्या हो रहा था? फ्लेमिश बॉन्डिंग में आपने एक ही कोर्स के अंदर हेडर स्ट्रेचर का इस्तेमाल करना है, और इस्तेमाल जब आप करेंगे तो बी कोर्स का स्टार्टिंग फिर हेडर से करके आप उसमें क्वीन क्लोजर ब्रिक लगाकर फिर उसके बाद सेम लेयरिंग करते जाएंगे स्ट्रेचर हेडर की, और ए कोर्स और बी कोर्स को रिपीट करते जाएंगे, ए कोर्स और बी कोर्स को रिपीट करते जाएंगे, और इस तरह से बनती है फ्लेमिश बॉन्डिंग। तो यहां पर यह एक गलत स्टेटमेंट आपको मिल चुका है। फिर भी in Flemish bonding the alternate headers of each course are centrally supported over the stretchers in the course below. बिल्कुल सही बात है भाई, ये आपका स्ट्रेचर है, ये आपका स्ट्रेचर है, तो हेडर जो होता है इसके ऊपर सेंट्रली सपोर्टेड होता है, मतलब स्ट्रेचर के बिल्कुल सेंटर पे ऊपर लगा होता है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है ना। In Flemish bonding every alternate course starts with the header. हाँ, फ्लेमिश बॉन्डिंग में हर ऑल्टरनेट कोर्स देखो हेडर से स्टार्ट हो रहा है, हर हर कोई हेडर कोर्स से, तो ट्रू है जी। तो एक ही स्टेटमेंट गलत है, that is second. सही बात है, बहुत अच्छे।
The type of lime used in lime concrete, lime concrete में किस टाइप के लाइम का इस्तेमाल किया जाता है? फैट लाइम का, पुअर लाइम का, स्लेक्ड लाइम का या फिर हाइड्रोलिक लाइम का? तो ध्यान देने की बात यह है जय साहब कि type of lime used in lime concrete, lime concrete बनाने के लिए, क्योंकि इसको पानी के अंदर सेट होने का प्रॉपर्टी चाहिए और थोड़ा सा स्ट्रेंथ भी चाहिए, तो ये दोनों प्रॉपर्टी हमको किसमें मिलेगा? वो हमें मिलेगा हाइड्रोलिक लाइम में। अभी अभी हम बात किया हूं, हाँ जी ठीक है, बहुत बढ़िया। इसके साथ साथ लाइम को इंडियन स्टैंडर्ड कोड ने एफ क्लास तक बांटा है। कौन से इंडियन स्टैंडर्ड कोड ने, ये आपको कमेंट करके बताना। मैंने खास रिकमेंड किया था लाइम में कि आपको याद रखना है, ठीक है ना। तो class A lime is eminently hydraulic lime, class B is semi hydraulic lime जिसको आप मॉडरेटली हाइड्रोलिक लाइम भी कहते हैं, class C is fat lime, class D is magnesium और dolomitic lime, class E is कंकड़ लाइम और class F is siliceous dolomitic lime, ठीक है ना। हालांकि अगर आप बात करते हैं तो जो इसके लिए इंडियन स्टैंडर्ड कोड नहीं, नहीं 1077 तो ब्रिक के लिए इस्तेमाल, एक दूसरे कॉपी मार दोगे बस, है अक्षय साहब बहुत बढ़िया। I S one seven two, sorry seven one two, copy मार दिया एक ने 1077 लिखा था, जेई है तेरी जेई की है। अरे मान जाओ यार, मान जाओ <laughs> हैं, तुम तो बिल्कुल खतरनाक हो रहे हो बे। ठीक है चलिए, bricks use for lining of furnaces are, furnace की लाइनिंग करने के लिए, ठीक है ना, किस कौन से ईंटों का इस्तेमाल किया जाता है? फर्स्ट क्लास ब्रिक का, ओवरबर्न ब्रिक्स का, अंडरबर्न ब्रिक्स का या रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स का। तो ध्यान देने की बात यह है कि भाई लाइनिंग ऑफ फर्नेसेस के लिए हम जो ब्रिक इस्तेमाल करते हैं उनको कहा जाता है रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स। उनको क्या कहा जाता है? रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स। इनको किससे बेसिकली बनाया जाता है? फायर क्ले से बनाया जाता है, ठीक है ना, फायर क्ले से बनाया जाता है। तो फायर क्ले का बेसिकली हम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। एक बच्चा लिखता है कि सर टेली वो पीडीएफ नहीं मिलेगा क्या? अरे चचा मान जा, इतना बड़ा बड़ा अंग्रेजी में लिख दिया आप तो मान ले यार। Join Telegram for class PDF, Shubham Agarwal sir testbook, video के डिस्क्रिप्शन में ही का लिंक दिया गया है, मतलब हो सकता है दूसरी लैंग्वेज, ठीक है। तो रिफ्रैक्टरी ब्रिक्स <laughs> मान जाओ चचा, मान जाओ, ठीक है भाई। The heat of hydration of cement can be reduced by, heat of hydration cement में आप कैसे रिड्यूस कर सकते हैं? Reduce the proportion of C3 and C3S, increasing the proportion of C3 and C3S, increasing the fineness of cement और both 1 and 3। ठीक है, तो ध्यान देने की बात यह है कि हीट ऑफ हाइड्रेशन सबसे ज्यादा कौन प्रोड्यूस करता है? सी थ्री ए, उससे कम कौन करता है? सी थ्री एस, उससे कम कौन करता है? सी फोर एफ, और सबसे कम कूल गाय, कूल कौन से? छोटू भाई, सी टू एस, ठीक है ना। तो भाई यहां पर इनका परसेंटेज कम कर दो, ऑटोमेटिकली हीट ऑफ हाइड्रेशन कम हो जाएगी। तो सी थ्री और सी थ्री एस वाला देख लो, कम करने वाला ऑप्शन क्या बन जाएगा? ए बन जाएगा। बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया जय साहब।
चलिए, for good bonding in brick masonry, अच्छी बॉन्डिंग करने के लिए एक ब्रिक मैसनरी वर्क के अंदर all bricks need not to be uniform in size. भैया सारी ब्रिक यूनिफॉर्म साइज क्यों नहीं चाहिए, गलत कह रहा है भाई ये। Bats must be use in the alternate courses, जरूरी नहीं है लेकिन हाँ कर सकते हो, ठीक है, जरूरी नहीं है। और कोई ऑप्शन देख लेते हैं। The vertical joint in alternate courses should fall in plumb, in plumb मतलब सेम लाइन में होने चाहिए, बिल्कुल ट्रू स्टेटमेंट है। ये जरूरी नहीं था इसलिए कंफ्यूजिंग था, तो अब आप कह सकते हैं क्योंकि एक ट्रू मिल गया, एक से ज्यादा आंसर होगा नहीं। Cement mortar must be use have surkhi as assistive. Cement mortar, cement mortar आपने बनाया तो सीमेंट और सैंड हो गया, अब उसके अंदर जरूरी नहीं है कि सुर्खी ही होनी चाहिए अच्छी बॉन्डिंग के लिए, तो ये भी जरूरी नहीं है भाई, मतलब सुर्खी डाल सकते हो लेकिन जरूरी नहीं है ना, तो इसलिए ऑप्शन जो है रूल्स ऑफ बॉन्डिंग के हिसाब से ये बिल्कुल परफेक्ट है। रूल्स ऑफ बॉन्डिंग जो है मैंने आपको ब्रिक मैसनरी में पढ़ाया हुआ है, उसमें आपको रूल्स ऑफ बॉन्डिंग का एक रूल है ये, ठीक है। चलिए, strength of asbestos decreases by dash percent when heated to 110 degree Celsius. अगर आप एस्बेस्टॉस को 110 डिग्री सेल्सियस पर हीट कर देते हैं तो उसकी स्ट्रेंथ जो है वो 5% से कम हो जाती है, 10% से कम हो जाती है, 15% से कम हो जाती है, या फिर 17.5% से कम हो जाती है। तो ध्यान देने की बात है जेई साहब कि एस्बेस्टॉस एक फाइब्रस मटेरियल होता है, इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ काफी अच्छी होती है अलोंग द फाइबर्स, ठीक है ना। टेंसाइल स्ट्रेंथ की लगभग होती है 3000 न्यूटन पर एमएम स्क्वायर। ये हीट कंडक्टिविटी कम करता है, इसलिए इसको हीट इंसुलेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसको साउंड इंसुलेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। इसकी रेजिस्टेंस टू अल्कली जो होती है काफी अच्छी होती है, लेकिन एसिड से रेजिस्टेंस इसकी काफी अच्छी नहीं होती। और मैं आपको बता दूं, इससे पिछले ही साल एस्बेस्टॉस से सवाल पूछा गया है, बच्चे इस पे ध्यान नहीं देते, ठीक है ना, लेकिन पूछा जाता है, ठीक है। इसके साथ साथ इसका इंडस्ट्रीज में बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है क्योंकि ये इनकम्बस्टिबल होता है, जल्दी से आग नहीं पकड़ता। इसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर इसको इसमें फायर कर दिया जाए, मतलब इसमें आग लगा दी जाए, इसका टेम्परेचर बढ़ा दिया जाए, तो 110 डिग्री सेल्सियस पर ले जाने पर, ठीक है ना, इसका जो स्ट्रेंथ है 10% तक रिड्यूस हो जाता है। अगर इसमें टेम्परेचर 368 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ा देते हैं तो इसमें स्ट्रेंथ जो है 25 से 30% तक रिड्यूस हो जाती है। लेकिन इसमें खास बात यह कि टेम्परेचर रिड्यूस करने पर यह स्ट्रेंथ वापस गेन कर लेता है, लेकिन अगर टेम्परेचर 550 डिग्री सेल्सियस पर ले जाया जाए तो ये अपनी स्ट्रेंथ को पूरी तरह से लूज कर देता है, और अगर 1550 डिग्री सेल्सियस तक ले जाया जाए तो ये खुद ही मेल्ट हो जाता है, बात ही खत्म हो जाती है, ठीक है। बहुत अच्छे जय साहब। और इसके यूज तो आपने देखे ही होंगे, इस तरह की आपने शीट्स पड़ी हुई देखी होंगी कंस्ट्रक्शन में, इस तरह के आपने सीवर पाइप देखे होंगे, ये सब एस्बेस्टॉस सीमेंट से बनाए जाते हैं। Asbestos cement most fire resistant cement माना जाता है, क्यों? क्योंकि वो एस्बेस्टॉस से बनाया जाता है और एस्बेस्टॉस फायर रेजिस्टेंट होता है नेचर में। वेरी नाइस, बहुत अच्छे गाइस, ठीक है। सो सभी लोग अपने लिए तालियां बजा सकते हैं, बहुत बढ़िया।
और अगला क्वेश्चन है the number of minerals arranged in the Mohs scale of hardness is, ठीक है ना, मोह स्केल के ऊपर कितने नंबर ऑफ मिनरल्स हार्डनेस के लिए अरेंज किए गए हैं, ये एक होमवर्क क्वेश्चन है, ठीक है ना, जिसकी, जिसमें कि हम अगले, मैं देखूंगा कि भाई किसने किसने आंसर किया है बेसिकली, तो क्लास के बाद कमेंट सेक्शन में देखेंगे इसका आंसर किसने दिया है। और एक से दस तक हर एक मिनरल का नाम बताना है। पिछली क्लास का अभी तक पेंडिंग है रिजल्ट, तो दोनों ही क्लासेस का रिजल्ट जो है आखिरी महाकुंभ के अंदर आएगा, जो कि कल रात नौ बजे सेम टाइम पर होगा। और इस क्लास का पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में दे दिया जाएगा। अब मैंने जो सेशन की शुरुआत में आपसे बोला था कि आपको बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, उसमें से कितने गलत किए और कितने सही किए। ऑर्डर क्या होना चाहिए, right question slash wrong number of questions और टोटल अटेम्प्टेड क्वेश्चन। तो बताएंगे सभी लोग इसी फॉर्म के अंदर, सभी लोग बताएंगे भाई, यस एवरीवन, कितने सही किए, कितने गलत किए और कितने टोटल अटेम्प्ट किए आपको बताना है। यस एवरीवन, हाँ जी, यस, ऐप पर रैंक इंप्रूवमेंट क्लासेस आप लोगों के लिए शुरू हो रही हैं from Monday on Testbook application, ठीक है ना, और ये शाम को चार बजे होगी and that will be a free rank improvement class for every student, ठीक है ना। जैसे कि अमित पाल जी ने काउंट किया है कि भाई उन्होंने चौहत्तर क्वेश्चन लगाए हैं, बिल्कुल सही काउंट है इनका, बिल्कुल सही काउंट है, बच्चे ने बढ़िया काम किया है। और उसमें से सत्तावन लगभग इन्होंने सही किए हैं और अट्ठारह गलत किए हैं, ठीक है ना। तो आप नेगेटिव मार्किंग जो है इस बार SSC je में वन थर्ड किया, वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग लगाकर आप अपना नेट स्कोर निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। जैसे कई बच्चे इन्होंने सत्तर भी सही किए हैं, कई बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने पचास सही किए हैं, कई ने सैंतालीस किए हैं, कुछ लोग झूठ भी बोल रहे हैं <laughs> ठीक है ना। तो इस बात का भी ख्याल रखना है। लेकिन फिलहाल के लिए आप सभी लोग बहुत मेहनत कर रहे हैं, अच्छे से अच्छी मेहनत करिए। कल भी मैं क्वेश्चंस के महाकुंभ के अंदर बीएमसी से रिलेटेड और भी बेहतरीन क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेकर आऊंगा, ठीक है ना। और कल हम धमाकेदार तरीके से, आज हमने बहुत सारे क्वेश्चन कर लिए, कल भी हम बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे और इस तरह से पूरे बिल्डिंग मटेरियल्स को तोड़ फोड़ देंगे, ठीक है ना। और मैं चाहूंगा कि एक आप सभी लोगों से एक मदद चाहता हूं, और ये है कि सेशन जब खत्म हो जाता है तो उसके नीचे आज सेशन में से पांच में से रेटिंग जरूर दीजिएगा सेशन की। रोज आप ऐसा कर सकते हैं, लेकिन क्वेश्चंस के महाकुंभ में जरूर कीजिएगा कि पांच में से क्या रेटिंग रही, क्या खूबसूरत रहा। मैंने E S C, J E, A E और नए अपनी तरफ से कुछ डिजाइन करके सारे क्वेश्चंस को इस सेशन में डालने की कोशिश की थी। और आपकी रेटिंग से, आपके कमेंट से मुझे बेसिकली पता चलेगा कि आज के सेशन में मैं कितनी मेहनत आप लोगों के लिए कर पाया, ठीक है ना। क्योंकि हर एक इंसान को, जैसे आपको इंप्रूवमेंट की जरूरत है, मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों को जिंदगी में इंप्रूव करा के एक बेहतर इंसान बना सकूं। आप भी कोशिश करिए कि आप कमेंट करके मुझे भी कुछ रिव्यू करें और मैं एज अ टीचर इंप्रूव कर सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, शुभ रात्रि। और लाइक वाइक कर देना भाई साहब।
On this Friendship Day, Testbook Super Coaching का मित्रों sale. Get courses from top teachers of India and save a lot. So अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं then this sale is for you. Testbook का मित्रों sale. Get up to 90% off on all super coaching courses.